वेल सो गुड आफटनों गुड इनिंग तो अल आफ यू कैसे वाप सभी लोग आप बहुत अच्छे होगे ऐसी अच्छे वरत अंदुरस रहेगा और मैं बता दू मैं भी बहुत अच्छा हों आज की दिन की शुरुबात एक बहुत अच्छे पॉजिटिव एनलजी के साथ करेंगे एक लंबी सास लो और को यस लंबी सास लो और को जो भी हुआ अच्छा हुआ और जो भी होगा बहुत अच्छा होगा आए हम कुछ अच्छा करने है तो इस बार IDT में 80 पार उसके निचे आपको बिलकुल भी सोचना नहीं है तो आर यू रेडी यस और नो ठीक है चलो स्टार्ट करते है और में बता दो मेरे क्लास में टाइम पास बहुत कम होता है मैं सब्जेक और येंटेड जादा हूँ और मैं इवन प्रैक्टिस भी करता हूँ तो मैं बड़ा सीरियस हूँ प्रैक्टिस करते हुए हम जहां जाँ कोशिश है वहाँ नो डाउट ऑग जो मुझे online देखते हो या ODPD में देखते हो तो obvious है कि screen के सामने 3 घंटा continuous किसी की बड़बड सुनना थोड़ा कभी कभी बोरिंग हो जाता है इसलिए अपने आपको ज्यादा से ज्यादा involved रखो और कि मैं जो draw करता हूँ उसमें आप involved रहो और कि वो draw करते वक्त thinking process में involved र देगा thank you thank you so much तो चलिए शुरुवात करते हैं आज की मैं सबसे पहले revision करवा देता हूँ आपकी और उसके बाद मैं हमारा discussion को आगे बढ़ाएंगे आजाईए दोस्तों हमने जहां तक है आपको याद होगा तो हमने utilization utilization of ITC देखा था और utilization of ITC में जहां तक देखा जाए तो IGST का credit अगर आपको याद होगा तो just a minute मैं IJST का credit आपके पास पढ़ाओगा तो सबसे पहले IGST में यूज करो बाद में CGST और SGST में अगर पहले खतम करो IGST का balance CGST और SGST में आप किसी भी proportion में यूज का सकते हो then CGST का credit CGST में और IGST में SGST और UTGST का credit respectively SGST और UTGST में और IGST में cross credit of CGST और SGST allowed नहीं है यह तो आपने इंटर लेवल पे भी पढ़ा था ठीक है उसके बाद में next हमने एक problem solve किया था यहाँ पर और उसके बाद हम आये थे CGST Act लेवी पर रहा ओके लेवी concept क्या कहते हैं इंडिया की definition देखी थी definition ऑके broad sense में आप कैसे याद रखोगे water, seabed, subswile, continental shelf, exclusive economic zone, maritime zone और airspace में अबोट territorial water exam की सबसे priority C में रखो मुझे इन लगता है इसके पर कोई सवाल पूछेंगे exam की सबसे priority C में रखो हाँ exact ऐसी कोई definition वो पूछने वाले नहीं है पर हमने बहुत detail में देखी थी definition जहां तक है सब सही चल रहा है ना बेटा सब सही चल रहा है ना प्लीस बताइए क्योंकि मेरे इसमें तो सब सही चल रहा है तो ऐसे situation में जहां तक देखा जाए तो territorial water, seabed, subswile, उसके नीचे का और exclusive economic zone और continental shelf, airspace ओपर का इननोंने cover कर लिया है तो उसके बाद में union territory की definition हमने देखी थी, next अगर हम बात करें तो charging section जो simplified way में यहां पर हमने दिया है, okay आपको simplified way में पढ़ना है, हाँ यहां जो bare text है आप थोड़ा उसमें से read करना चाहूँ, bare text कैसे समय, okay पढ़ना चाहिए वो आपको पढ़ना है तो वो yes आप read कर सकते ह पर simplified way में अगर देखे, तो section 91 यह कहता है, यहां लिख सकते हो section 91, यह कहता है कि CGST all intrastate supplies of goods or service पर लगेगा, accept alcoholic liquor, liability taxable person पर आएगी, no doubt taxable person का definition हम आगे देखेंगे, और next अगर हम यहां बात करें, तो value value section 15 के हिसाप से decide किया जाएगा, next rate maximum CGST के 20 होगे, अभी 20% तो नहीं है, अभी maximum rate notified by the government 48% है, अगर आपको यहां लिखना होगा, तो currently CGST max rate, okay max rate CGST max rate 14% है, okay 14% notified है, okay 14% यहां notified है, उसके बाद में next, यह section 5 यहां code कर देना, interest rate supply होगा, तो यह IGST लगेगा, exactly same parameters पे लगेगा, on all supply of goods except alcoholic liquor, maximum rate यहां पे 40% जा रहा है, कुछ goods पे ना CGST ना IGST लगता है, कौन से goods पे CGST और IGST नहीं लगता है, तो हमने देखा, petroleum products, alcoholic liquor, और बाकी सारे products पे excise और GST के combination में liability कैसे आएगी, यह table बहुत important है, okay exam में इसके उप imported goods पे IGST लगेगा, उनने खुद कहीं दिया, क्योंकि imported transaction interstate माना जाएगा, पर उसका IGST, GST law में नहीं लगेगा, उसका IGST customs law में लगेगा, under custom tariff act section 3, जिसका नाम है SRE 37 और GST compensation से SRE 39 के नाम से लगेगा, okay, next अगर हम बात करें तो एक concept की शुरुवात मैंने की थी, जिसका detailed discussion जो है हम IGST act में पढ़ेंगे, section 16 of IGST act, zero rate supply, बहुसे लोग zero rate supply का meaning लेते वाग, confused हो जाते हैं, वो यह सोचते हैं कि zero rate मतलब kneel rate या exempted, नहीं भाई, zero rate मतलब kneel rate और exempted नहीं, zero rate मतलब incentive, बोलो मेरे साथ एक बार फिर से, zero rate मतलब incentive, आपको incentive दिया जा रहा है, अगर आप export कर करते हो, या फिर आप SEZ को supply करते हो, यहने अगर आपने SEZ को supply किया, तो यह भी interstate माना जाएगा, और यह zero rate में classify किया जाएगा, ओके, और यह एक तरह का incentive है, in the form of zero, वो goods actually zero rate के character नहीं रखता है, ओके, वो incentive मिनता है, ओके, तो यह था, हमने यहाँ पे discuss किया था, chapter 1 का concept, ल पर कुछ नहीं पूछा जाएगा, लेकिन वैसे भी वो याद रह जाती है, क्योंकि income tax की definition, यह definition mostly same है, उसके बाद में taxable person, यह definition बड़ी important definition है, practical life में इस word का बड़ा importance आजाता है, और बहुत से section में taxable person का reference है, जैसे section 9 कहता है कि अगर आप taxable person हो, तो ही liability आएगी, 9 का chart या होने के लिए, आप class में मेरे साथ जितना आप involved होगे, उतना आपको help होगी, तो अगर आपके पास rub book है, या rub pages है, तो वो situation में, यहाँ पे, एक बीना देखे, section 9 का chart बनाने की कोशिश करो, बीना देखे, rub में, rub में, okay, small point पे, जो मुझे audio PD में देख रहे है, वो pause करके ऐसा, rub में बनना चाहिए आपका chart, किसका बन गया, rub में, बन गया, very good, तो आपने ऐसा, okay, बनाया, अगर आप में, जिसमें taxable person का बहुत importance है, okay, taxable person मतलब किया, तो जो registered है, या liable to registered under section 22, या section 24, okay, उसके बाद में next, अगर हम बात करें, तो yes, GST में basic exemption नहीं है, registration limit है, okay, यहाँ don't get misunderstood कि हर साल 20 लाग का exemption मिलेगा, ऐसा नहीं है, अगर आपने voluntary registration करवा लिया, तो फिर आपको तफसीर GST दना पड़ेगा, registration जब तक नहीं लेते हो, as per law, तब तक आपको benefit है, once you registered, lifetime G GST pay करना पड़ता है, जब तक आप registration cancel नहीं करते हो, okay, तो यह हमने पुरा discussion किया था, very good, भाई साब, जो मेरे साथ involved होगा, वह IDT में अस्सिमाक या उसके आपो ले पाएगा, जो मेरे साथ involved नहीं होगा, मुझे response नहीं करेगा, आप मेरे को ODPD में भी जेख रहे होगे, त registration लेता है, लेकिन, okay, UIN कुछ special case में दिये जाते है, जैसे notified of foreign embassies को दिये जाते है, United Nations, International Organizations को refund क्लेम करने के लिए, तो जिनको UIN के category में डाला गया है, वो register person नहीं माने जाएगा, उसके बाद में supplier की अगर हम बात करें, तो supplier जो goods का supply कर रहा है, उसके एजन्स उसमें आँ जाते है, उसके बाद में अगर हम recipient की बात करें, तो recipient, yes बेटा, okay, चलो, ये chart rough में, ऐसा लिखो, पूरे words भी मत लिखो, see, points को वहाँ पे mark कर दो, okay, ये chart बिना देखे कोशिश करो, ये chart बिना देखे कोशिश करो, मैं आपको फिर से, okay, 2 minute का time दे रहा हूँ, okay, और जो ODPD में देखेंगे, मैं बार-बार नहीं कहूँगा, pause करके try करो, ऐसा कुछ ऐसे rough में draw करके बैठाओ, मुझे flow चाहिए, मुझे word to word नहीं चाहिए, मुझे flow चाहिए, समझे क्या बात आपको, so recipient की definition, आपने देखा, yes, very good, उसके बाद में, okay, एक chart जो है, एक chart rough में बना, okay, व यह बिलकुल ऐसा बनाओ, supply, taxable supply, non-taxable supply, उसके chart supply, ऐसा बनाओ कि अपने आपको भी समझ में ना है, done, okay, चलिये, तो यह आपने देखा, type of various types of supply, taxable supply, exam supply, यह exam supply में बार-बार में कहे रहो, ख्याल रखना, okay, तीन type के supply इस में include होते है, पूरे GST purpose के लिए, वैसे तो inherently exam supply, quality supply, nail rate supply और non-taxable supply में difference है, okay, वहाँ हिंदी में लिखो, यहाँ पर side में लिखो, और वापस definition में लिखो, कि वैसे तो तीनो supply में, वैसे तो तीनो supply में difference है, पर GST purpose के लिए, यह exam supply माने जाएगे, पर GST purpose के लिए, यह exam supply माने जाएगे आई, आ परपस के लिए ये exam supply माने जाए गया, ठीक है, चल ये, ये हमने complete किया, अब आते है next discussion, चल ये बेटा, अब आते है main section, section 7, meaning and scope of supply, are you ready, चल ये, जैसे हमने section 9 बन देखा था, charging section, देखो मैं आप छोटे-छोटे chart सारे connect करने जा रहा हूँ, और ये छोटे-छोटे chart पुरे chapter मे connect करोगा, जिसका chart book आएगा, chapter wise charts का, फिर वो चोटे, okay, chapter के charts, 3-4 chapter मिला के, एक बड़ा chart बनाऊँगा, उसके लिए wall chart आएगे आपको, और आपको GST में इतना comprehensive करते जाओगा, और इतना summarize करते जाओगा, कि GST आपका one of the favorite subject बना चाहिए, okay, तो यहाँ पे 9-1, 9-1 में अग interest rate हो या interest rate हो, supply होना चाहिए, क्या होना चाहिए, supply होना चाहिए, supply को आपने touch किया की current लगा, supply किसका होना चाहिए, goods का होना चाहिए, या service का होना चाहिए, फिर सवाल ही आजाता है, what do you mean by supply, okay, supply में, what do you mean by supply, तो supply यहाँ पे, अब हम देखेंगे section 7, यहाँ section 7 का chart, अगर अब दो chart connect करो, तो और एक बड़ा chart बनाने की कोशिश करो, so section 7 का chart यहाँ connect होने वाला है, yes भाई साब, और एक chart आने वाला है section 7, और वो section 7 का chart होगा supply, चलिए, okay, section 7 का chart यहाँ पे देखने कोशिश करते है, यहा, तो section 7 पढ़ने की कोशिश करते है, done, और section 7 का bare text क्या कहता है, statutory provision, ठीक है, और उसको बाद में simplified वे में समझने की कुशिश करेंगे, section 7, subsection 1, पहले तो structure देखो, structure कैसे, यहाँ पर बनेगा, तब section 7, 1, उसके बाद में 1 है, उसके बाद में 2, उसके बाद में 3, जहाँ से देखिएगा, उसके बाद में 3, यहाँ पर, यहाँने section 7 में 3 subsections है, उसके बाद में section 7 में आपको schedule 1 मिलेगा, schedule 1 मिलेगा, next schedule 2 मिलेगा, और आगे देखते हो तो section 7 का ही part schedule 3 रहेगा, इतना पूरा text ये chapter में पढ़ना है boss, और ये bare text पढ़ने जाओगे तो 2 page है, पर भाई साहब इसका analysis करना है with all clarification, तो 2 page नहीं होने वाले ये, तो अगर हम bare text पढ़े, मेरे साल पढ़ो, bare text फिर इसको जो है, हम कैसे analyze करते है, ये भ अब भी GST लगाने की बारी आएगी और supply की बारी आएगी, तो वो कहते हम supply में क्या क्या include करने वाल है, A, A, B and C, ये चार clauses में, अगर आपकी activity आती है, तो GST का current लगेगा, और वो supply की definition में cover किया जाएगा, तो सबसे पहले start जो वो करते हैं, तो all form of supply of goods or service, आप goods or service किसी की भी form में supply करो, okay, वो supply के definition में include किया जाएगा, such as, such as, sale, transfer, barter, action, license, rental, lease or disposal made or agreed to be made for consideration in the course or furtherance of business, okay, ये basic definition है supply की, okay, फिर उसके बाद में, उसके बाद में कुछ और addition की है, अगर मैं बहुत ही हमारे day-to-day language में कहने जाओ, और आप वड़ा पाव खा रहे हो, वड़ा पाव मेर मिर्ची चटनी है, वड़ा पाव के साथ चटनी भी ले लो supply में, मिर्ची भी ले लो supply में, पर main ये वड़ा पाव है, okay, basic, अगर आपको किसने बुचा supply है ने क्या, तो clause यहाना चाहिए, तो ऐसे situation में, यहाँ पे clause A, उसके बाद में clause AA, activity or transaction, especially यहाँ पे, जो club association के transaction ने clause AA में cover किये है, उसके बाद में B, importation of services, okay, especially importation of services के बारे में, उन्होंने, okay, supply कब बोला जाएगा, उसके बारे में बात किये, और schedule 1 की activity without consideration, I repeat, schedule 1 की activity without consideration, वो supply के definition में cover करने की कोशिश की है, okay, तो कौन किसी ऐसी activity है, जो यहाँ पे without consideration होगी, okay, तो देखो, अगर आप clause A, AA और B, यह देखते हो, तो इसमें consideration important है, मतलब अगर जब भी, okay, यहाँ पे भी consideration है, यहाँ पे भी consideration है, यहाँ भी consideration है, तो इसमे consideration important है, कि अगर आपका supply for consideration होगा, I repeat, आपका supply for consideration होगा, तो ही GST आएगा, क्योंकि business tax है, आपने कमाया, अब government क्या कहती है, आपको मिला, हमको भी तो business tax है, तो business tax है, for consideration होगा, तो supply माना जाएगा, लेकिन कुछ ऐसी activity है, जो free भी होगी, without consideration होगी, तो भी supply माना जाएगा, फिर 1A देखेंगे, schedule, schedule to classification of supply पर है, कि कौन सा supply है, supply of goods माना जाएगा, या supply of services माना जाएगा, उसके बाद में, section 7-2, तो section 7-2, अगर हम बात करें, तो कुछ ऐसी activity not treated as supply, जिसे supply ही नहीं बोला जाएगा, तो schedule 3 के activity, आपको inter-level पर याद होगी, कुछ activity जो non-taxable, sorry, non-treated as supply कहा जाता है, यह negative list कहीं जाती है, और subsection 3, यह government के पास power है, कि कोई specific activity को, वो supply up goods भी कह सकती है, और supply up services भी कह सकती है, ओके, done, तो ऐसे situation में, उसके बाद में, अब इन्होंने 3 schedule के नाम लिए, कौन से 3 schedule के नाम लिए, तो schedule 1, ओके, उसके बाद में, schedule 2 और schedule 3, तो schedule 1 का नाम लिए, कि भई schedule 1, schedule 2 का नाम लिया और schedule 3 का नाम लिया, मतलब यह तीनो schedule section 7 के part है, तो हमें तीनो schedule भी detail में देखना है, जैसे schedule 1 यहां पे चार PRAS है, okay उसके बाद में schedule 2 में, schedule 2 में total जो हमें detail में पढ़ना है, total 6 PRAS पढ़ना है, और schedule 3 में, okay हमें 8 PRAS पढ़ना है, औके और उसके बाद में section 8 हम इस chapter में देखने कोशिच करेंगे और वह section 8 composite and mix apply तो चलिए, bear text no doubt हम जैसे जैसे words आएंगे हम पढ़ेंगे interpretation भी आपको पढ़ाओगा पर एक और all sense में मैंने आपको पढ़ा दिया कि यहां हमें दो section mainly पढ़ने इस chapter में section 7 और section 8 येस बेटा तो चलिए, okay यहां पर अब शुरुद बात करते हैं हमारे discussion के section 7, okay आज आते है section 7 what supply means, section 7-1 कहता है, okay supply includes, okay section 7-1 कहता है supply includes, मतलब सबसे पहले मैं आपको यह बता दू कि यह definition inclusive है and not exhaust you, supply includes, okay जो consideration वाले supply है उसमें clause A, clause A कहता है all form of supply for consideration, okay in business जैसे supply includes all form of supply of goods or services, all form of supply of goods or services such as, example की तोर पर अगर ले ले कि भाई, sale, transfer, barter, exchange, license, rental, lease or disposal, वैसे तो definition क्या कहती है, वैसे तो definition कहती है कि यह तो example है, यह तो example है भाई साहब, इसके अलावी किसी भी form में आप supply करते हो goods or services का और both, आप लिख सकते हो यहाँ पे और both, goods or services का supply करते हो या दोनों का supply करते हो, important है that supply is made और agreed to be made, अब यह agreed to be made यहाँ important आ जाता है क्योंकि अगर आपको advance मिलता है, agree कर लिया, तो वो भी supply माना जाएगा और उसके भी GST आए supply for consideration किया हो, I repeat for consideration किया हो by a person in the course of other ends of business, और next, वो जो आपने supply किया, वो in the course of other ends of business किया है, तो दिखो यह अगर आप bear tax देखो के तो bear tax में यह combine एकी तीन line में continuous दिया है, मैंने उसको break किया है, मतलब मेरा कहना क्या है, मेरा यह कहना है, कि अगर आपको GST लगाना है और यह decide क करना है कि यह supply है या नहीं है, तो यह चारो conditions cumulatively fulfill होनी चाहिए, मतलब, okay, goods or service का supply होना चाहिए, made or agreed to be made होना चाहिए, उसमें consideration भी होना चाहिए, और वो in the course of business भी होना चाहिए, तो वो supply माना जाएगा, now, यह clause था, okay, 7-1-A, इसको यह discussion को थोड़ा हम आगे बढ़ाएगे लेकिन मैं चाहता हो कि एक चार्ट हम बना लेते हैं और वो चार्ट में section 7 का पूरा flow बना लेते हैं और फिर उस flow के base पर हम discussion को आगे बढ़ाते हैं, तो चलिए, आप एक काम कीजिएगा, अब चार्ट पर आजाओ और यह चार्ट बनाओ, okay, चलिए, आपको कुछ यह चार आपका, यह इसके लिए आपके register के दो vertical pages एक साथ use करना है, दो vertical, खड़े, खड़े, ओके, या एक काम करो, एक काम करो, vertical से ज्यादा, ध्यान से सुनना, यह चार्ट और अच्छे से आएगा, आप horizontal कर लो, यहने आडा कर दो page को, और उपर और नीचे, उपर और नीचे, ऐ blank रखना है, और हमें start करना है, तो अब आपको क्या करना है, आपको यह चार्ट ड्रॉ करते वक, और के सबसे पहले title देना है supply, पूरा section का एक design बना लेते हैं, mapping बना लेते हैं, और फिर उसको step by step यहाँ पर पढ़ते हैं, और के आपको mapping कैसे करना है, मैं आपको बता देता की कोशिश करेंगे, थोड़ा slow चल रहा है lecture पर चलने दो, okay, important है मुझे mapping करवाना है आपसे, okay, section 71 और section 72, दो पार्ट में divide करेंगे, जब 72 आप लिखोगे, चार्ट का system देख लो, 72 आप लिखोगे, तो यह जो है, जितना आपने title दिया, बस उससे थोड़ा सा space इधर, उतन बाकी कुछ ऐसी activity, जो free होगी, without consideration होगी, तो वो supply बोली जाएगी, वो supply बोली जाएगी, तो भाई साब, अब इसमें क्या करेंगे, okay, supply includes में with consideration, without consideration, और जितना आपने title दिया, without consideration, बस उतनी ही space आपको चोड़ना है, बाकी का space आपको जो है, इसके लिख करना है, with consideration, with consideration में, आपको section 7 1 A, okay, 7 1 A, जो अभी हम पढ़ रहे है, section 7 1 clause A, और उसको divide करना है 7 1 B में, तो 7 1 A और 7 1 B में divide करना है, जितना 7 1 B का title दो गया, importation of service, importation of service, okay, importation of services, okay, बस इतना space इसको देना, इससे जादा मत देना, बाकी maximum space, okay, यहाँ पर मुझे जो चाहिए, वो 7 1 A के लिए चा से आपको draw करना है, तो यह जो है, चलिए, यहाँ पर, draw करो, draw करो, आपका हो जाए, पुरा flow, और पूरे दो pages मुझे लगेंगे, और उसके बाद का भी page मुझे लगेगा, draw करो, आपका हो जाए, तो बताओ, हो गया, चलिए, यह आपको draw करना है, screenshot ले लो इसका, screenshot ले लो, चलिए बिटा, अब आपको करना क्या है, अब आपको यह जो 71A है, यह 71A यहाँ पर, अब हम क्या करेंगे, अब हम बेटा, पहले 71A को complete करेंगे, फिर 71B लिखेंगे, फिर 71C को complete करेंगे, complete analysis होगा, और फिर section 72, ओके, इस पर बात करेंगे, तो अभी आपको क्या करना है, यह जो 71A के लिए आपने space छोड़ा है, यह 71A को आपको complete करना पड़ेगा, ओके, तो यह section 71A, यहाँ पर, चलिए section 71A लिखिए, section 71A लिखिए, 7-1-A को complete करो, वहाँ पर, all forms of supply, of goods or services or both, अभुसको सबपर्ट मेलेना वेला, लिको, such as sale, transfer, barter exchange, license, rental, lease or disposal, made or agreed to be made for consideration in the course or furtherance of business, in the course or furtherance of business, किसी भी फॉर्म में आप देखो, फिर वो फॉर्म सेल होगा, एक यहाँ आपको बनाना है, section 71A लिखिए, अब देखिए, section 71A जो है, start कैसे होगा, all forms, goods or services for consideration in the course of business, किसी भी फॉर्म में आप देखो, दोगे, फिर वो form sale होगा, transfer, barter होगा, exchange, license, rental, lease or disposal, या इसके अलावा कोई भी form होगा, goods or services, जो आपने for consideration दिया, in the course of business दिया, तो हम उसके उपर GST लगाएगे, मतलब एक यहाँ पे point government ने clear कर दिया, और वो यह clear किया कि भाई साब, आप किसी भी तरह से कमाओगे, किसी भी तरह से कवाओगे, in the course of business, goods और services supply करके, हमें GST चाहिए, और कि आप यह नहीं कह सकते कि भाई, सर यह तो contract में हमने कमाया पर GST में नहीं आता है, वह ऐसा नहीं आता है, और government उसके यहाँ पर पछड़े में पढ़ना ही नहीं चाहती, government कहती किसी भी फॉर्म में supply कर भाई तू, हमें GST चाहिए, यह जस्ट एक्जाम्पल है, इसलिए हमें यह समझना जरूरी है, क्या, कि goods याने क्या, no doubt, GST के context में goods याने क्या, दूसरा, GST के context में services याने क्या, इसको भी समझना बहुत जरूरी है, उसके बाद में, sir, क्या हमें GST में sale की definition, sale, transfer, barter, exchange, license, rental, lease or disposal, क्या यह definition देखना जरूरी है, सच कहूँ तो यह definition का कोई importance ही नहीं, definition क्यों define की जाती है act में, कि उस definition के बहार की activity होगी, तो फिर वह GST के scope में नहीं आएगी, पर यह तो just example है, और कि इसके बाहर की activity भी होगी तो वह all form में आ जाता है, इसलिए government ने यह सुचा कि इन words को define करने में कोई मतलब नहीं है, यह just example है, फिर आपका transaction sales से हो, transfer से हो, barter से हो, exchange से हो, license से, rental lease या disposal से हो, किसी भी type का transaction हो, define करके क्या फाइदा, इसलिए government इसके definition में पढ़ा ही नहीं, और सच कहु किया, यह words का कोई relevance नहीं है पूरे GST में, क्यों यह just example के लिए, क्योंकि एक line, जो word है न, all form, यह all form में ही वह clear कर देते हैं कि हम सब कुछ लेने वाल है, हम सब कुछ लेने वाल है, all forms cover करने वाल है, तो भाई साब, ओके यह words में मत पढ़ो, जाओ मत, consideration है, business है, पैसा मिला है, goods का मिला है, service का मिला है, क्या GST आजाएगा, हाँ GST आजाएगा, that's all, okay, फिर कोई भी contract हो, फिर आपका development agreement हो, right to transfer agreement हो, okay, any type of agreement हो, पैसा मिला, business मिला, goods और service का, that's all, GST आजाएगा, समझा क्या, okay, समझा होगा, तो भूलो यह sir, okay, तो हमार लिए क्या-क्या important है, इस 7-1-A का, 7-1-A का यह important है, कि goods आने क्या, service आने क्या, agreed to be made आने क्या, okay, agreed to be made आने क्या, consideration आने क्या, यह main factor है, और business आने क्या, भाई-साब, यह हमें 5 चीजे बहुत depth में देखने है, 7-1-A में, okay, तो step by step, okay, हम यहां पे, हर चीज को detail में आनलाईज करेंगे, with all this clarification, और ख्यार रखना, all these conditions are cumulative conditions, यह सारी जो conditions है, okay, क्या होता है, कभी कभी क्या होता है, कभी कभी ऐसा होता है, कि business है पर consideration नहीं, consideration है पर business नहीं, okay, सब cumulative होना चीज है, और यह supply for consideration होना चीज है, पौर का वही अपना एक importance है, इसके उपर तो पुरक यहां पे circular है, कि आपका supply for this consideration होना चीज है, यहां पे goods की definition, are you ready, चलो, okay, और यार, कि दर चले गए, ओ, end में चले गए, चल कोई बात नहीं है, हम, अब आजाते हैं, यहां पे, next, goods की definition, अगर goods की definition देखते हैं, section 252 में, तो कहते है, every kind of movable property, goods में क्या आएगा, एक एक word को मैंने यह analyze किया है, goods की definition में आएगा, every kind of movable property, मतलब क्या, okay, all movable items that can be physically transported from one place to another, वो goods के definition में आएगा, कोई नहीं बात नहीं है, आपने definition पढ़ी है, okay, पर goods में क्या नहीं आएगे, वो specifically कहते है, goods excludes money and securities, I repeat, goods excludes money and securities, and money transactions या security transactions goods में नहीं आएगे, for example, it does not include transaction in currency, okay, money के transaction, जैसे conversion of currency, deposit or withdrawal of money from bank, or securities like stock, bond, okay, derivatives etc, as defined under SCR, SCR यह मतलब, लिकना हो तो लिक लेना, securities contract regulation act, मतलब, money भी movable है, property है, worth है उसके अंदर, पर आप किसी को पैसा देते हो, deposit करते हो, withdraw करते हो, जो money के pure transaction करते हो, पैसा देना, पैसा लेना, investment लगाना, investment वापस लेना, loan देना, लोन वापस लेना, यह transactions, even though जिसमें पैसा shift होता होगा, पैसा moreable होगा, तो भी वो goods नहीं माना जाएगा, यह तो मुश्किल हो जाएग भाई, अगर पैसा लेने देने पे, सिब पैसा लेने देने पे, अगर GST आजाएगा, तो आप किसी को पैसा नहीं दोंगे, क्योंकि पैसा दिया, GST पैसा लिया, GST मुश्किल हो जाएगा, तो purely money transaction GST के scope में नहीं आएगा, securities transaction GST के scope में नहीं आएगा, यहाँ पे आपको अपने mind को एक जोरदा धर्का देना है, क्या धर्का देना है, तो धर्का, कि sale of goods act में पढ़ा, कि sale of goods act में पढ़ा और रट्टा मारके पढ़ लिया, कि sale of goods act में securities goods बाना जाता है, लेकिन भाई साब हम GST पढ़ रहे हो, GST में securities को goods नहीं माना जाएगा, मतलब आप share खरीदोगे, share बेचोगे, तो जो share खरीदना, share बेचना, bond खरीदना, bond बेचना, या फिर derivative contract, call option, put option, future contract, जो भी ऐसी securities, जो securities contract regulation act में defined है, वो securities के transaction, जो भी sale purchase के होते हैं, उसके उपर GST नहीं आएगा, उसके उपर GST नहीं आएगा, अब आपका यह कहना है कि sir, पर securities पे brokerage लगता है, क्या brokerage पे GST आएगा? Yes आएगा, वो service के definition में आगे cover किया है, brokerage है या कोई other charges लगते है, securities के वो आएगे, merely securities, I repeat the word, merely securities contract वो GST के scope में नहीं आएगा, अब goods की definition कहते है, goods specifically includes, goods में specifically क्या include किया जाएगा? actionable claims, हाँ, अब यहां पे भी जोड़दा धक्का मारो, मारो जोड़दा धक्का, और हमने कही तो भी बढ़ा था कि actionable claim goods में नहीं आते है, GST में भाई साब actionable claim goods के definition में रखे गए है, और मैं इस बार तो आपको gaming का एक बहुत अच्छा case भी बताऊगा आगे, आगे आगे देखो होता है क्या, गेम क्राफ्ट का बहुत ही जबर्दस case था और बहुत जबर्दस point पे लड़ा गया था, और lottery, betting, gambling यह सारे actionable claims, GST के scope में आते हैं, इसलिए actionable claim क्यों goods के definition में रखा गया है, क्यों क्योंकि government को lottery, betting, gambling, online gaming, यह सारे activity पे GST लगाना है, और online gaming पे तो भाई साभ अभी उनने 28% का GST लगा के सबका band बजाया है, सबका band बजाया है, तो अब इन transaction पे GST लगाना है, और यह सारे transaction actionable claims कहे जाते हैं, और बाकी actionable claim भी आते हैं, okay, arrears, rent, insurance claim यह actionable claim आते हैं, अब government को क्या करना था, government को कुछ limited specified actionable claim पे GST लगा रहा है, तो सबसे पहले actionable claim को goods के definition में डालो, फिर उस actionable claim पे किस पे GST लगाना है और किस पे GST नहीं लगाना है वो बात में decide करेंगे, पर भाई साब पहले actionable claim को तो goods में डालो, तो ही तो हमें rights बिलेंगे, scope बिलेंगे कि हम lottery waiting gambling पे GST लगा सके, okay, लगा सके, तो ऐसे situation में, जहां तक देखा जाए, यहां पे actionable claim, okay, वो goods के definition में लाया गया, अभी बहुत से current scenario जो online gaming से related है, बहुत अच्छी history बता होगा, थोड़ा wait करना, okay, schedule 3, schedule 3 not treated as supply में, वहां फिर से actionable claim आएगा, वहां पे पूरी history आपका बता होगा, okay, online gaming की क्या हुआ था, okay, case आया, high code का क्या decision आया, और उसके बढ़, okay, हमारे finance minister दीदी ने क्या decisions लिये, यह सब आपको बता होगा, बड़ा interesting case रहेगा, okay, अभी तो बस इतना समझेल, actionable claim goods के definition में डाला है, as well as goods includes growing crops and grass, okay, मतलब जो growing crops sale होते हैं आपने, okay, foundation level पर पढ़ा है, commerce में 11-12 पर पढ़ा है, कि growing crops वगरे जो sale होगे, okay, whether they are attached to the land or not, okay, but which are intended for sale, वो भी goods के definition में आएगे और उस पर भी GST आ सकता है, सबसे पहले तो मैं आपको बता दू, मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि GST लगाए या ना लगाए, हम specific discuss कर रहे है, goods है या नहीं है, पहला, what goods means, goods means every kind of mobile property, money और security उसमें नहीं आएगे, लेकिन specifically 2 बाते उसमें include होगी, actionable claims और दूसरा growing crops and grass, whether they are attached to the earth or not, and that intended for sale, okay, जो intended for sale है, okay, वो goods के definition में और होगे, यह तो रही goods के definition, बहुत ही simple definition, कुछ इसमें special और discuss करने लायक, नहीं है, और जो भी हमें discuss करना है, money, securities and actionable claim, यह तीन point पर हमें और depth में जाना है, जो हम आगे जाएगे, चलिए, यह goods की definition खत्म हुए हमारी, यहाँ पे, उसके बात में next, services, अब वो services के बारे में क्या कहते हैं, services के बारे में, service की definition भी बहुत अच्छी draft की है, मद आएगा, मेरे साथ सबने जोर से पढ़ना, जोर से, क्या हो गया, क्या हो गया, क्या हो गया, क्या हो गया, तो आप को के GST पढ़ रहे, GST पढ़ रहे, तो देखो, यहाँ पे, वो क्या कह रहे, सर्वी से, section 2102, anything, बोलो जोर से, anything, ऐसा हाथ गुमा के, anything, anything other than goods, मतलब, इतनी government यहाँ पे clever drafting करती ही न, क्या बतो आपको, government कहती है, goods के contract छोड़के, ऐसा दुनिया का कोई भी contract, जो इंडिया में carry out किया है, जिसमें goods नहीं होगा, पर पैसा मिला है, तो वो contract service मान लिया थाएगा, government technical definition में पड़ी नहीं, service means, it's involved, some labor, skill, knowledge, knowledge and something, something for consideration, government कहती है, इंडिया के कोई भी contract, जिसमें goods नहीं होगा, मतलब वो service का है, that's all, मतलब वो service का है, that's all, अरे sir, but no but shut, only cut to cut, okay, अरे sir, कुछ भी आएगा, हाँ, कुछ भी आएगा, इसके अंदर, और नहीं, anything other than goods, anything other than goods, sir, immobile property है, और immobile property के lease contract किया, anything other than goods, अरे sir, confuse कर रहे हो, immobile property पे GST नहीं यादा, मैं अभी भी immobile property पे GST नहीं कहा लगा रहा हूँ, मैं तो immobile property के lease contract कह रहा हूँ, immobile property का rain contract कह रहा हूँ, rain contract, हमने immobile property थोड़ी वेची, तो immobile property के lease, rental, license contract, yes, anything, इसले कभी भी कोई client तुमारे पास आया, उसने कहा कि, अरे sir, ये GST लगता है क्या, और भाही चेर पे खड़ा हो जाना, और उसको कहना, anything other than goods, okay, anything other than goods, goods, तो goods के definition में हैंगे, यहाँ पे, तो anything other than goods, money and securities, हाँ, money और securities भी इससे exclude किया है, money और securities भी इसमें include किया है, तो it encompasses all activities and transactions that are not categorized as a goods, money and securities, तो जहां तक देखा जाए, आपका client ने कोई भी नाम से contract लाया, बस एक सवाल पुछना है, क्या इसमें goods है, तो goods का बाना जाएगा, goods नहीं है, तो service का बाना जाएगा, हाँ, कुछ supply है, उन्होंने exclude किया है, schedule 3 में हम बाद में देखेंगे, पर अभी तो basic level पर यह develop करो, now, service also specifically includes activity relating to money use or conversion, use of money or conversion of money, मतलब, it incorporates the service that involve use of money or the handling or conversion of money from one form of currency to another form of currency, provided that separate consideration, इसको highlight करना, provided that separate consideration is charged for such activity, मतलब क्या, हम money transaction नहीं लेंगे, ना goods में लेंगे, ना service में लेंगे, हम securities transactions नहीं लेंगे, ना goods में लेंगे, ना service में लेंगे, money और securities हम दोनों में भी नहीं लेंगे, हम दोनों में भी नहीं लेंगे, फिर, फिर यह क्या है, यह है कि अगर आपने किसी को पैसा दिया, उस पे जिस्ट नहीं, पर वो पैसा देने का separate consideration लगाया, सुनना, वो पैसा देने का separate consideration लगाया, for example, interest, processing charges, तो वो service है, okay, separate consideration, for example, interest, okay, processing charges, example लिख दो, example, interest, interest, या commission, interest, या commission, okay, तो उस पे जिस्ट आ जाएगा, तो या फिर पैसा use, conversion करने दिया, dollar to rupees, rupees to dollar, आपने 2000 का note, जाने दो, वो अभी निकाल दिया, okay, आपने 500 का note दिया, change लिया, उसका commission लगा, okay, foreign currency को convert करने का commission लगा, अगर किसी ने पैसा use करने का separate charge किया, convert करने का separate charge किया, from one denomination to another denomination, तो वो जो separate charge करना, वो service माना जाएगा, okay, वो bank charges है, withdraw किया, bank charges वगड़े, सब service है, okay, तो bank में deposit करना, bank से withdraw करना, वो transaction in money हुआ, पर deposit का separate consideration लेना interest हो service हुए, हाँ, deposit का interest मिला, concept, यह आपने loan दिया, उसका interest मिला, आपने unsecured loan दिया, उसका interest मिला, क्योंकि पैसा use करने तिया, bank ने, bank ने interest लगाया, पैसा use करने का, वो service है, वो service है, देखो, मैंने यह नहीं का, कि GST आएगा नहीं आएगा मैंने का सर्भीस हाया नहीं है be careful GST आएगा नहीं आएगा हम बात में बात करेंगे it's a service now now उसके बात में next अगर हम बात करें इसमें कुछ securities transaction भी इंक्लूड किये जाएगे जैसे definition is further clarified to explicit state that services cover underline services cover facilitating or arranging the transaction in securities this includes brokerage charges portfolio management charges led to buying and selling of securities in a financial market okay अब थोड़ा इस बात को समझना कि securities जो है okay securities यहाँ पे service के definition में नहीं आएगे securities service के definition में नहीं आएगे लेकिन securities को facilitate करने के लिए सुनना security को facilitate या arranging the transaction in securities जैसा brokerage portfolio management या other कोई भी charges लगते है money lending sorry securities lending charges वगड़े जो भी होगे तो ऐसे कोई भी charges जो securities transaction को facilitate करता है या उसको deal arrange करवाता है वो service में माने जाएगे okay और exclude में तो मैंने कहा okay जहाँ तक service excludes goods money and securities okay securities में सारे financial instrument okay वो exclude किये जाएगे तो यह जो दो definition हमने देखी यहाँ पर goods और services की क्या include होगा क्या specifically include होगा और क्या exclude होगा यहाँ पर हमने यह चार्ट notebook में ख्याल रहे page number cross page number देना है आपको okay और cross page number देने के बाद आपको यह carefully अच्छे से ड्रॉआ करना और पड़ते बाद आपको यह चार्ट पर practice करना है यह चार्ट फिर combine होके आपको चार्ट बुक में मिल जाएंगे और wall चार्ट में मिल जाएंगे पर पहले आप ड्रॉआ करो तो यहाँ पर चलिए ड्रॉआ करो इसको ड्रॉआ करो इसको goods and service combine करके चार्ट बना रहा हो goods and service का combine करके चार्ट बना रहा हो हाँ हाँ supply के two pages चोड़ने के बाद supply के दो और उसका back page चोड़ने के बाद है supply के total तीन पे चोड़ने के बाद supply के तीन पेजे चोड़ने के बाद आवई तुसीर होगी आपका तो बताओ के चुछ़ने के चार्ट बना गुछ़ने के लिए जैंपरे मोटें प्प्षब ú्प्षब चार्ट बताओ खुछ़ने के लिए झाल पाद मेंसा आपका को वे अ करके बाद हो गया तो बताएए प्लीज झाल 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 चलो screenshot ले लो इसका और आपको यह supply के जो तीन पेज मैंने बोला दो connected और एक back उसके बाद ड्रॉ करना है उसके बाद ड्रॉ करना है चली एक बार definition को ध्यान से समझ लेजिएगा जो भी definition है मैंने sum up करके यहां बनाया हुआ है एक चार्ड बनाया बहुत अच्छा चार्ड बनाया है गुट्स मीन्स क्या अगर आपने ध्यान से carefully लिखा होगा इसको पड़ा होगा तो गुट्स मीन्स क्या every kind of movable property और service मतलब क्या anything other than goods यह दो लाइन में सब कुछ कवर हो जाता है भाई जो movable के contract वो goods में जाएंगे और जिसमें movable property नहीं है फर contract पैसा कमाया जा रहा है वो service है जैसा consultancy service है training मेरे contract में goods नहीं है training service है goods तो ancillary notes mean contract service का है consultant है management consultancy services है okay telecommunication service है goods नहीं है okay दुनिया बर architect service है goods नहीं है interior decorated service है goods नहीं है दिन्या के कोई भी contract जिसमें goods main part नहीं है okay वो ancillary हो सकता है पर main part नहीं है वो service contract है okay anything other than goods कोई भी contract करते हो जो dominant service का है वो service में जाएगा दो line में उन्होंने पूरी दुनिया कवर कर ली हाँ यह कहा गया कि जो exclusive transaction money के होगे securities के होगे वो definition में नहीं लिए जाएगे लेकिन कुछ specifically includes होगा okay क्या specifically include होगा okay तो वो कहते हैं इसमें include होगा actionable claims हाँ actionable claim के बारे में थोड़ा patience रखना wait करना बहुत अच्छे से discussion में लूगा आप okay fully satisfied हो जाओगे और वो schedule 3 में लोगा okay अभी से भी इतना याद रखो कि actionable claim जो है वो goods के definition में आएगा and growing crops okay grass etc actually यह etc है okay तो यह etc यह आप complete कर लेना इसको बाद में okay whether they attached to the land or not intended for sale okay आप complete कर सकते हो तो यह भी goods के definition में आ सकता है now service कि अगर हम बात करें तो service okay service में specifically कहा गया कि हम money नहीं लेंगे okay securities नहीं लेंगे पर इससे related आपने separate consideration लगाया okay separate consideration लगाया तो वो service मानी जाएगी जैसे for use of money आपने separate consideration interest लगाया conversion of money आपने commission लगाया okay या to facilitate or arranging the transaction of securities okay तो उसके लिए brokerage बगरे लगाया तो इसके लिए जो आपने लगाया okay वो हम यहाँ पर definitely okay service के definition में cover करेंगे इस तरह से उन्होंने goods और service का definition यहाँ पर दिया इसके जो यह definition के base पर मैं कौनसे sector पर इस definition का ज्यादा impact हो सकता है वो sector analyze करूगा एक banking sector जो जिनका transaction लोन देना, loan लेना है, commission लेना और बहुत सारे charges लगाना okay तो no doubt बा decision carry out करोगा, अब money और securities जो exclude किया, क्योंकि अगर आपको यह पता चल जाए कि क्या exclude किया, तो फिर definition को समझना आसान है, इसका थोड़ा detailing करते है money and securities के बारे में, चलिए, तो यहाँ पर यह जो है आपने चार्ड अच्छे से बना लेना है, अब आते है, next discussion पर, और वो है meaning of money, सर्व definition, दोनों भी definition money को exclude करती है, क्या money defined है, यहाँ defined है, okay मैं आपको कह दू, जहाँ section की जरुवत है, वहाँ sections तो मैं refer करी रहा हो, don't worry for that, okay, कुछ concept हमें यहाँ पर, okay, जो है understanding purpose के लिए समझ लेना है, जैसे money, money जो है, यह एक्जाम में तो नहीं में कुछ points ऐसे हैं, कि जो आपको MCQ के लिए याद रखना है, money मतलब Indian legal tender of any foreign currency, okay, उसके बाद में Indian legal tender भी cover कर लिया है, यह foreign currency भी cover कर लिया है, यह check promissory note bill of exchange, हाँ, check promissory note bill of exchange, यह money के definition में डाला हुआ है, अगर आप किसी को promissory note देते हो, bill of exchange देते हो, तो वो money में भी आता ह है, और आपको कहूँ तो actionable claim में भी आता है, actionable claim जो है, हम बाद में बात करेंगे, please, please, अभी कोई doubt नहीं, उसके बाद में letter of credit, draft, pay order, travelers check, यह money में, अगर आपके transaction, आपने letter of credit दिया, draft दिया, ODDS, traveler check दिया, तो वो भी transaction in money माने जाएगे, money order, postal, electronic remittance, और any other instrument recognized by RBI, यह money के transaction में करोगा, पर यह वाला पार्ट जो है, बड़ा important है, और यह आप MCQ के लिए याद रखना, और वो कौन सा, but shall not includes, क्योंकि जो money में नहीं आएगा, उसके उपर GST आएगा, बोल एक बार मुह घुमा के, जो money में नहीं आएगा, उसके उपर GST आएगा, इसले हमें यह याद र पतलब, ओके, यहाँ पर, एक्जामपल लिखना है, तो आपके पुराना, पुराना हजार का नोट, पुराना, ओके, अशोका के जमाने का, copper coin, gold coin, ओके, ऐसे कोई coins है, या पुराने notes है, ओके, जो पहले currency थे, पर आज currency नहीं है, आज उसके निमिमिस्टिक value हो सकते है, जो अशोका के, इरा का कोई copper coin मिल जाए, gold coin मिल जाए, तो वो coin तब currency था, पर आज उसके निमिमिस्टिक value हो सकता है, कि वो auction में करोर्स में चले जाए, तो ऐसे कोई पुरानी currency, ओके, आप लिख सकते है, gold coin, copper coin, ओक अशोका से इरा, ओके, वो ऐसी कोई पुरानी currency, तब वो currency 4,000 साल पहले, 3,000 साल पहले, 2,000 साल पहले, लेकिन आज उसकी निमिमिस्टिक value है, अगर वो currency जिसकी निमिमिस्टिक value है, बेचा गया, और करोणों में कमाया गया, तो उस पर भी GST आ सकता है, ओके, simple word में, example, antique coin, ओके, antique coin जो है, ओके, निमिस्टिक value है उसकी, जिस पर आप study कर रहे हो, collection कर रहे हो, ओके, तो antique coin आप लिख सकते हो, antique notes आप लिख सकते हो, तो money के definition में लिया जाएगा, ओके, तो यह आपना definition देखा, money का, और यह point आपको याद रखना है, उसके बाद में, कुछ financial transactions, जो money से related होते हैं, और specially banking sector या financial institution कैरी करते हैं, वहाँ GST की applicability कैसे होती है, यह point को ध्यान में रखते हो है, क्योंकि definition से money exclude किया है, जैसे, financial services by banks and institution, banks and financial institution offer range of financial services, including lending, borrowing, investment activity, often using various financial instrument, जैसे, अगर आप banking sector देखते हो, बहुँ सारी, okay, banking activities, financial instrument वहाँ यूज होते हैं, exclusion of money and securities, definition of goods and services, explicitly, okay, underline, exclude the money and securities from their scope, okay, instrument included in money, जैसे, अगर आप financial sectors देखते हो, या banking sector देखते हो, कौन से instrument money के definition में हाते हैं, तो definition of money encompasses like a check, okay, check bank आपको दे रही है, draft, pay orders, promissory note, letter of credit, ये सारे जो instrument आपको दे रही है, bank, okay, वो money के transaction है, आप से check लिया, check किसी को दिया, ये money के transaction है, check पे कुछ value लिखी होगी, draft पे कुछ value लिखी होगी, एक draft दिया, जिसके ओपर 100 करोड लिखे हुए, तो draft की value 100 करोड है इस instrument की, okay, लेकिन जहां तक देखा जाए, वो purely money का transaction है, okay, उसके ओपर कोई GST नहीं आएगा, transaction solely, solely involving this instrument fall outside the definition of service, okay, लेकिन हा, जो draft के charges, check के charges, जो draft के charges, check के charges, okay, जहां तक देखा जाए, pay order के charges extra लगाए, separate लगाए, by check issue करने के charges लगाए, draft issue करने के commission लिया गया, pay order issue करने का separate consideration लिया गया, उस पे GST, don't get confused, draft देना, कुछ value का, मतलब उसके पर 50 करोड लिखा है, 100 करोड लिखा है, वो 50 करोड का draft देना, उस पे GST नहीं है, वो 50 करोड का check देना, उस पे GST नहीं है, पर check issue charges, draft making charges, commission, उसके लिए separate charge, ये draft बनाने के लिए separate commission लिया, वो separate commission, okay, GST में आएग तो draft commission वगरे, pay order commission वगरे, उसके उपर GST आता है, सर ये paytm वगरे, जो है, UPI वगरे, क्या ये, okay, money के definition में आएगे, बिल्कुल, अगर आप देखते हो कि कोई भी instrument recognize भा RBI, फिर वो online क्यो नहीं हो, okay, paytm, UPI, money, okay, इसमें जो आप पैसा transfer करते हैं, उसके उपर GST नहीं GST आएगा, money includes commercial paper and certificate deposits, okay, money also cover transaction in commercial paper and certificate deposits, since they are, okay, resemble promissory note, ये बहुत important है, क्योंकि banking sector का अगर आपको question push लिया गया, okay, calculation में, और ये दिया गया, commercial paper issued by, okay, यहां पे, banks, या certificate of deposits issued by banks, तो commercial paper certificate of deposits जो है, okay, ये money के definition में आएगे, because it is equivalent to promissory note, okay, issuing draft or letter of credit are likewise not considered as a supply, however, their additional element of taxability present and separate consideration is charged related to such activity, तो वहां GST आजाएगा, मतलब, draft है, money order है, इसके separate consideration लिये, तो उसके वहां GST आजाएगा, हा, एक discussion में आप से लेना चाओगा, okay, cryptocurrency, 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 लिखना है लिख देना, यह burning issue है, क्या cryptocurrency money में आएगा, okay, तो उपर highlight में लिख देना, okay, उपर highlight में लिख देना, निचे का space मत यूज़ करना है, उपर highlight में लिख देना, crypto, crypto, not recognize, not recognize, not recognize, not recognize by RBI, not recognize by RBI, not recognize by RBI, तो crypto transaction, क्या GST के scope में हैगे, yes, GST payable, yes, GST payable on crypto transaction, okay, okay, वो not recognize by RBI है, GST उसके उपर आएगा, okay, not in the definition of money, अगर आप specially crypto currency की बात कर रहे होगे, तो, चलिए, वो legal tender से बाहर रखा हुआ है, crypto currency, okay, legal tender के बाहर रखा हुआ है, अगर हम एक बार फिर से analysis करें, तो activity in money, deposit or withdrawal of money from bank, पैसा देना, पैसा लेना, deposit करना, विद्वा करना, loan देना, वापस लेना, investment करना, वापस लेना, यह transaction in money है, okay, borrowing or repayments transaction in money है, पर उसके interest लगाना, processing fees लगाना, interest लगाना, processing fees लगाना, उसके वो separate consideration है, उसके उपर GST आजाएगा, commission on conversion of rupees to coin, dollar to rupees, इसके उपर GST आजाएगा, ठीक है, तो, क्योंकि यह separate consideration है, वो taxable होगा, चलिए, अब मैं, एक जो chart निकालने वाला हो, वो बहुत important है, और अभी door बान रहा हूँ, यह हमारे, आगे की discussion के लिए बहुत important है, specially मैं discuss करूँगा interest, तो नीचे जो जगा है, वहाँ लिखना title, एक chart बना रहे है, सभी बना हूए मेरे साथ, interest, वहाँ notebook में बना, notebook में नीचे, इसके नीचे जगा दीगे मैंने, interest, इसमें दो पार्ट करना, interest, on, loan, advances, advances और, deposits, आपने किसी को loan दिया, उस पे interest, आपने किसी से loan लिया, उस पे interest, उस पे interest, advances पे interest, या आपने deposit रखा bank में, उसका interest मिला आपको, ठीक है, आपने किसी को FD दिया, या किसी company में deposits रखा, उसका interest, आप दूसरा interest लगता है, इन्या में, interest on, interest on, delay payment of, delay payment of consideration, consideration, for SOG or SOS, interest, interest on delay payment of consideration, for SOG or SOS, SOG or SOS, interest on delay payment of consideration, for SOG or SOS, interest on loan advances or deposit, EXP, so लिकना, very important point, it is covered in the definition of service, in the definition of service, service it is covered in the definition of service, second point but but यहां ऐसा रेट पेंस लेकना मेरे लिए वो बहुत इंपॉर्टन है but but government has government have exempted exempted such government have exempted such interest government have exempted such interest by notification number by notification number exemption chapter में देखेंगे 12 2017 12 2017 bracket में refer exemption chapter exemption chapter refer exemption chapter credit card का interest taxable है वो exemption chapter में देखेंगे क्या exemption है क्या taxable है हम देखेंगे जैसे credit card है credit card का interest taxable है पर बागी interest exempt रखा हुआ है ठीक है ये मतलब मेरा ये stage पर कहना क्या है ये stage पर कहना है कि ये point समझा क्या आपको ये point क्या कहता है कि interest loan advances और deposit का it's a service it's a service but exempted ख्याल रहे there is a difference between non-taxable और exempt आपको बहुत ध्यार रखना है याँ पर non-taxable मतलब only 6 product day to day life में भी आपने ये word ने यूज करना और वो interest तो non-taxable है नहीं interest exempt है exempt होना मतलब taxable exempt होना मतलब taxable but exempted interest is a service it's a supply it's a taxable but exempted और ख्याल रखना exempt हम उसको ही कर सकते exempt हम उसको ही कर सकते जो taxable है जैसा मैं face to face class लेता हूँ तो मैं class के बाहर उसको ही निकाल सकता हूँ या चुट्टी उसको ही दे सकता हूँ जो मेरे class में है imagine करो कि कोई बंदे ने मेरा class नहीं लगाया बाहर से जा रहा है और मैंने उसको गा जा तुझे निकाल दिया वो पूचेगा आया कौन आया कौन इन शॉर्ट और के यहां पे जो taxable के scope में आता है जो GST के scope में आता है उसको ही हम exempt कर सकते है तो in simple word मेरा यह कहना है कि यह interest service है बट अभी फिलाल exempted है तो promote यहां पे economical objective government यह booster देना चाहती है एकनोमिको की loan लोग loan ले advances ले deposit ले उससे यहां अपना infrastructure development करे और industrial growth करे फिलाल government उस interest को यहां पे benefit देना चाहती है credit card को नहीं दे रही है credit card को नहीं दे रही है बात अलग है हम वो exemption chapter में पढ़ेंगे credit card के interest पे GST लगा रही है क्योंकि government सोचती है वो तो convenience है यह था interest on loan advances or deposits दूसरा अगर हम यहां पे जहन रहे दूसरा interest on delay payment of consideration for SOG और SOS अब interest on delay payment यह भी एक term आती है GST में जो अभी clarify कर रहे है delay payment of consideration मतलब क्या कि आपने माल बेचा dators को और dators से पैसा लेट आया यह आपने loan नहीं दिया dators को आपने कोई advance नहीं दिया dators को आपने good supply किया और वो good supply करने का delay payment आया लिखना होगा तो लिख देना interest on late payment by dators simple word में late payment by dators तो यह interest service भी है सुनिएगा यह interest service भी है और इस पर GST भी आता है तो लिखो service मतलब anything other than goods यह interest लगाया anything other than goods में आता है तो it is covered it is a service it is a service and and taxable service and taxable उसके पर GST भी आएगा refer detailed discussion discussion in value of supply chapter VOS मतलब value of supply chapter detailed discussion हम वहाँ पर करेंगे तो इस तरह से हमने यहाँ पर interest को classify किया अभी तो मेरा discussion no doubt इससे ही connected था पर साथ साथ में मैंने यह interest भी ले लिया तो यह interest value का part माना जाता है इसके उपर GST आता है इस पर कोई exemption नहीं है अगर interest loan advances so deposit का होगा तो इसके विए फिट मिल जाएगा चलो अगर आपको समझ में आवगा तो फटाफट I type करो समझ में आवगा तो फटाफट I type करो यह आपने देखा regarding to money and separate consideration charge for money next definition of securities next definition of securities the term securities align with the definition even in securities contract regulation act 1956 जिसको आगे मैं SCR का होगा इस act में जे security defined है वो securities यहाँ पर consider होगी और GST के scope में नहीं आई है derivative and GST liability यह discussion important MCQ में इसके पर सवाल पूछा जा सकता है specially derivative contracts related derivatives as a financial instrument deriving their value from underlying asset and included in the definition of securities under SCRA derivatives SCRA में cover होते हैं derivatives SCRA में cover होते हैं और मेरे साथ underline क्या करो और एक basic psychology आपको बता दू आप underline करोगे अभी मेरे साथ notes में तो next time जब पढ़ने जाओगे तो ऐसा लगेगा हाँ हाँ पढ़ा हुआ है और अगर कोई पैरा blank देखोगे तो खुद पर या मेरे पे डाउट आएगा सर ने पढ़ाया तो नहीं पढ़ाया या सर ने से ब्रीड करके उड़ा दिया इसले आप मेरे साथ पढ़ते जाएं या underline करते जाएं psychological effect tremendous है उसका since derivative fall within the category of securities they are neither consider goods underline they are neither considered as goods nor services and not subject to GST जैसे आप put option में business कर रहे हो call option में business कर रहे हो future contract कर रहे हो forward contract कर रहे हो ऐसे contract पे GST नहीं आएगा ये contract करने के लिए अगर separate consideration लगाया गया commission या other charges लगाया तो उसके उपर GST आएगा चलो कुछ analysis कर लेते हैं कुछ चीजे देख लेते हैं यहाँ पर now future contract future contract उसका meaning देख लेते हैं future contract is an contract between two parties to buy and sell particular asset of specific quantity okay ये contract जो है ये sale or purchase का होता है at pre-determined price on a specific date in the future future में ये जो contract है ये carry out होगा इतने quantity और जिसकी price आज ही fix की जाती है इसे hedge contract भी कहते हैं क्या इसके ऐसे contract पे GST आएगा क्या however if the settlement of contract take place by way of actual delivery of underlying commodity then it would be treated as supply of goods and liable to GST अब थोड़ा ये समझ लेना वैसे तो ये contract पे GST नहीं आएगा अगर future contract बिना delivery का settle होता है future contract बिना delivery का settle होता है तो GST नहीं आएगा इसके लिए आप financial management पढ़ो commodity contract होगे बिना delivery के settle हुए shares के contract होगे future contract होगे बिना delivery के settle हुए वैसे भी shares जो है shares पे तो वैसे भी GST नहीं आता है delivery भी दिया तो भी GST नहीं आता है तो जहां तक है future contract commodity के होगे shares के नहीं commodity के होगे और बिना delivery के settle होगे तो वो derivative contract माने जाएगे उसके उपर GST नहीं आएगा पर एक बात का आप सभी ख्याल रहे है और यहां पर क्या ख्याल रखना है कि अगर यह contract commodity के होगे commodity contract होगे और वो contract जो future contract है delivery देने के बाद settle होगे तो फिर GST आएगा क्योंकि उसमें फिर actual goods का supply हुआ तो actual goods का supply हुआ और specially commodity contract होगे तो उसके पर GST आएगा यह पहला समझा होगा तो one type करो ओके यह पहला समझा होगा तो underline करो उसके बाद मैं forward contract forward contract is an agreement between two parties to buy or sell something at specified price on future date same future जैसा ही forward contract केता है specified contract or future date को होगा लगभग same ही होता है forward or future contract however settlement take place by way of actual delirium of underlying commodity then it would be liable to GST वैसे forward contract भी derivative contract है उसपे GST नहीं आएगा अगर बिना delivery का settle हुआ पर अगर commodity होगी और वो commodity की delivery देके settle हुआ तो फिर GST आ सकता है उसके बाद मैं secure debt a property is placed as a collateral for loan the loan is called as secure debt okay and sale purchase or acquisition or assignment of secure debt does not involve a transaction in many okay hence they are securities or not liable to GST very important okay bank का कभी जैसे दो बार ऐसा हुआ कि banking sector का एक numerical questions बनाया गया और exam में पूछा गया और यह का गया bank acquired secure debt of 500 crores मतलब किसी की secure debt हुई और bank ने secure transition अगर आपने यह word financial management पढ़ा होगा तो उसको securization कहता है तो किसी okay दुसरे bank की secure debt acquire कर लिए यह bank ने तो secure debt acquire करना okay उसको purchase करना acquire करना या उसको sell करना क्या यह secure debt यहां पर GST के scope में आएगा क्या 500 crore का secure debt acquire किया आप क्या करोगे टाइम पर तुका लगा दूँए secure debt नहीं आएगा no GST reason क्या है क्योंकि reason पर marks है reason यह था कि यह securities transaction माने जाते है okay securitization यह SCRA के सबसे securities transaction माने जाते है और अगर यह security transaction माने जाते है तो उसके उपर GST नहीं आता है okay और transaction instrument transaction instrument like interest rate swaps foreign action swap comes under the derivative okay यह बहुत important है interest rate swap यह सब आपको FM में समझाय जाएगा okay अभी mail को मत पुछना financial management subject जब पढ़ोगे उसमें आ जाएगा interest rate swap है foreign action rate swap है okay यह derivative contract में आते है और यह अगर derivative contract में आते तो इस पर भी GST नहीं आएगा यह table important for your exam चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए यह पढ़के जाना इसके छोटे चटे question MCQ में भी बुछी जाते है यह जब कोई numerical questions बनाते है और उसमें adjustments देते है तो हो सकते है आपको secure depth की adjustment ओके यह आपको transaction in instrument like interest rate swap foreign action rate swap के अगर amount दी जाए तो इस securities transaction यह derivatives transaction reason remark आपको सही दंग से लिखना है और लिखना है कि not liable to GST ओके यह table समझा क्या yes or no please बता हिए now next discussion securities lending scheme important आ सकता है securities lending scheme exam में इसको पर सवाल पुछा जा सकता है securities lending scheme क्या होता है अब देखो यहां पर पहसी बार supply of securities under securities lending scheme by lender is not a transaction in security underline it is not a transaction in securities as it does not entail the disposal of securities it is facilitating or arranging the transaction in securities a both important a securities thus the activity of lending of securities would be treated as supply of service by the lender and the GST is required to be discharge by the lender on the fees charge in respect of lending securities in respect of lending securities note securities lending scheme lender of security lend the borrower through a approved intermediary to borrow under arrangement for specified period with a condition that borrower will return the equivalent security with the same type or class at the end of specified period along with corporate benefits okay occurring on the securities sir underline highlight के अलावा कुछ नहीं समझा है मैं हूना समझा रहो आकको समझ लो मेरे पास reliance के share पड़े हुए है और 10,000 share पड़े है assume करो भाई assume करो मेरे पास 10,000 share reliance के पड़े हुए है ठीक है long term investment है और real sense में मेरा nature ऐसा है कि अगर मैं कुछ share में invest करता हूँ मैं long term करता हूँ उसको देखता भी नहीं बाद में हो गया जो हो गया investment और अच्छे company में invest करके रख देता हूँ अब long term है मैं नहीं छेड़ता हूँ अब यहां समझ लो example लेते है कोई नाम रोहन लेते है रोहन जो है वो यंग बंदा है energetic बंदा है share market में नय नय है और trading करना चाहता है अब उसको लग रहा है कि Reliance के share आगे future में बढ़ेंगे और उसको delivery based काम करना है उसको ऐसा day to day के base में काम नहीं करना है अब उसको 10,000 share में trading करना है 10,000 share Reliance के खरीदना कोई अभी आसान तो नहीं है रोहन के लिए लेकिन ओके वो बंदा आगे future में CA बन जाएगा मेरी best wishes है और सब को ही है तो यहां पे वो बंदा CA बन जाएगा अब तब खरीद लेगा तो ऐसे situation में रोहन को जो है यहां पे 10,000 share में trading करना है अब यह 10,000 share में जब उसको trading करना है पर खरीद तो नहीं सकता है delivery based trading करना है कोई call option, pull option, former contract में भी नहीं करना है तो यहां पे सेवी ने एक scheme को approve किया है जिसका नाम है securities lending scheme रोहन मेरे पास आ गया और का विशाल सर कैसे हो आप मैंने का अच्छा है तो सर मैंने सुना आपके पास Reliance के 10,000 share है मैंने का हाँ है तो सर यह मुझे यह 10,000 share borrow करना है आपसे आपके demat से मेरे demat में shift करना है छे मैने के लिए सर छे मैने का time दो मैं इसमें मैं बहुत कमा के दूँगा वैसे भी आपके बस long time है आप तो बेचने वाले नहीं हूँ मेरे demat में आप मुझे दो मुझे borrow करता है तो मैंने क्या भाई रोहन मेरा क्या benefit है रोहन ने क्या सर आपका बहुत benefit है इसमें आपसे मुझे borrow करने दो तो मैंने का ठीक है पर ये direct नहीं जाता है through specified intermediaries जो NLC और BSC के ब्रोकर है उनके थूँ ये transaction route करना पड़ता है तो मैंने अपने demand से lane कर दिये या 10,000 share रोहन को रोहन ने उसके ओपर trading किया 6 मैना 6 मैने के लिए lane किये 6 मैना trading किया करने के बाद मेरे share वापस कर दिये उसने इसके margin money अगरे भी रहता है उसके detail में नहीं जाना है concept को समझ लो तो वह जो उसने वापस कर दिये पर मैंने का रोहन तुने तो बहुत कमाया कुछ तो benefit दे कुछ तो premium मुझे भी दे मैंने का सर मैंने जितना कमाया उसका 30% premium आपका देगा तो मुझे 30% premium मिला मैं lender था और ख्याल रहे एक line जो आभी मैं कहने जा रहा हूँ जिंदगी में याद रखना जब तक GST आपके साथ है जिसको भी पैसा मिलता है वो always supplier होता है जैसे आपका मिला contract मैंने पैसा मिला मैं supplier हो यह basic fund आए GST का जिसको पैसा मिला वो supplier होता है consideration जिसको मिला और जो consideration देता है वो recipient होता है always तो मैंने transaction किया lending of securities जो securities मैंने लेंड किया उसके उपर तो GST ने आएगा पर उसका consideration premium में लिया benefits लिये 30% तो मैं supplier of service हुआ और lender जिसने premium लिया 30% तो stock lending scheme के तहट यहां पर मैं premium ले सकता हो corporate benefit ले सकता हो CBIC circular क्या है कि जो premium मिला 30% वो premium जो है it's not a transaction in securities it's to facilitate or arranging the transaction in securities or anything which is facilitating or arranging the transaction in securities okay वो service मैं specifically include किया गया है अगर वो service मैं include किया गया है तो supply के under में आएगा और उसके पर GST आएगा अगर आपको यह समझाओगा तो securities lending का SL SL type कीजिएगा securities lending का SL SL type कीजिएगा चलो फटा फट टाइब कीजिए done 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 I hope आपको यह clearly समझ में आ गया चलो next एक और सवाल खड़ा होता है taxability of share capital held in intermediary company by parent company यह clarification important क्यूंकि यह clarification 2023 का clarification है Okay और यह आपके लिए important for exam important भाई साब मैं कह रहा हूं 2017 से जो जो भी चीजे मैंने important काई अग्जाम में आई, आपको clue दे रहा हूं जो जो भी चीजे मैंने important काई अग्जाम में आई, यह आपको clue दे रहा हू Uhr तो जैसे सेक्रिटी लेंडिंग स्किम में जो मुझे 30% प्रियों मिला तो जो लेंडर है मैं मेरे हाथ में 30% पे GST पे करना पड़ेगा अब सवाल ये था कि होल्डिंग कमपनी ने सबसिडरी कमपनी में शेर होल्ड करके बाई किये जैसे टाटा ग्रूप ने और कि अपने ही सबसिडरी कमपनी के इसमें बाई के शेर तो क्या शेर होल करना बाई करना क्या उस पर GST आएगा वेदर अप्टिविटी ऑफ होल्डिंग शेर बाई होल्डिंग कमपनी अप सबसिडरी कमपनी विल ट्रीट अपलाइब सर्वीस और नौट वेदर सेम विल अट्रैक GST पता रिक CBIC ने क्यों क्लारिफाई किया पर सच कहू तो ये अगें सेक्यूरिटी ट्रांजेक्शन है वो सर्वीस में नहीं आते है ये तो कॉमन बच्चा भी बता देगा पर CBIC ने क्लारिफाई किया है यार रखना in isolation does not constitute SOG or SOS to qualify as a supply of service it should be covered under Section 7 of CGST act मतलब अगर supply कहना है तो Section 7 में भी आना चाहिए अगर अगरा के बता है जानकला है तो APSOG or SOS में नहीं no inherent service in holding shares holding shares of subsidiary company by holding company by itself does not constitute the provision of services consequently the Act of holding company the act of holding company holding shares of subsidiary company cannot be regarded as a supply of service from the holding company to the subsidiary company and is not subject to GST not subject to GST तो भाई साफ, okay, money और securities के जितने भी possible option है, हमारे institute के material के, CA, CMA, CS तीनो के, सारे parameters मैंने यहां पे ले लिये, और money और securities के सारा discussion मैंने यहां cover कर लिया, तो इस तरह से money और securities के discussion हमारे यहां complete होता है, ठीक है चलिए तो मैंने section 7 1 A में आपको क्या कहा, section 7 1 A कहता है, it includes all form of supply of goods or services or both such as, such as sale, transfer, barter, etc चलो, जहां तक है goods की बात है, goods हमने देख लिया what do you mean by goods हमने देख लिया okay what do you mean by services हमने देख लिया okay, तो अब जहां तक देखा जाए अब आते हैं यह वाले पार्ट पर, such as बैसे such as का कोई importance नहीं है, क्योंकि यह just example है, इसलिए आपको बहुत depth में नहीं जाना है what do you mean by sale under GST जैसे sale of goods act में sale की definition important हो सकती है, transfer, barter की definition important हो सकती है, यहां बिल्कुल भी important नहीं है definition हो defined भी नहीं किया, GST में sale आने क्या transfer, barter रहने क्या, कुछ भी define नहीं किया उन्होंने, क्यों define नहीं किया logically बिल्कुल सही है, जब उपर कह रहे है all form of supply है, तो इसका क्या relevance आता है, कुछ भी नहीं आता है, okay all form of supply है, जो agree हुआ for consideration या in the course of business, उस पर GST आ जाएगा, इसलिए इसको इतना आपने importance भी मत देना, तवज्जब भी मत देना, okay, तो तभी देख लेते हैं कि इनके meaning क्या होता है मैंने निचे दिया, okay sale, अगर हम देखें तो sale याने क्या है एक general meaning, okay, explanation explanation, okay, और ये explanation as per, okay, या लिख देना, as per dictionary meaning, क्योंकि ये इसमें defined नहीं है ये GST law में एक भी वर defined नहीं है sale, जिसमें ownership, ये title transfer होते है, transfer of possession हाँ, अब कभी-कभी आपको confuse करते हैं कि भई, okay goods का possession transfer हुआ है for consideration, जैसे higher purchase, example आपको लिखना है तो आप लिख सकते हाँ, higher purchase, HP transaction, okay, higher purchase, position transfer हुआ है, but ownership नहीं हुए, GST आएगा ये नहीं आएगा, अब होगे आप confused, और ये ownership तो दिया ही नहीं, किसने कहा sale पे GST है, by GST, जो है, all form of supply जिसमें है consideration है, that's all, पिर जैस आपने possession दिया हो, okay, जैस आपने possession दिया हो, पर sale नहीं किया हो, समझ में आए क्या, sale नहीं किया, उसे ही possession दिया हो, for consideration, higher purchase transaction, okay, finance lease transaction, okay, yes, उस उस पर भी GST आएगा, उसके बाद में next, barter, okay, barter transaction okay, जैसे मैंने आपको कुछ दिया, जैसे, simple example, barter transaction का ले लो, okay, की, architect service, समझ लो, मैंने, मेरा एक client है, okay, अब barter transaction क्या होगा, उसके सारे, okay, GST के compliance, income tax क्या compliance, मैं करके देता हो, उसने मेरा घर का architect design ली, आपने fee से top कर दी, example बता रहो, तो ऐसे कोई barter transaction होगे, goods क्या गेंस में, good service क्या गेंस में, service, इस पे, दोनों क्वे भी GST आएगा, मैंने जो supply किया, उस पर भी GST आएगा, उसने जो supply किया, in the course of business, उस पे GST आएगा, okay, उसने architect service दी, GST आएगा, मैंने tax council लान्जी service ली, GST आएगा, valuation कैसे होगा, वो valuation rule में देखेंगे, अगर barter करते हो तो वो case में valuation कैसे होगा, okay, यहाँ पे exchange करते हो, जैसे आपने, okay, नया mobile खरिदा, in exchange of old mobile, okay, तो yes, वो case में जो नया mobile खरिदा, in exchange of old mobile, उस पर भी GST आएगा, कैसे आएगा, valuation कैसे होगा, ओके, यह हम देखेंगे, यह जरूर नहीं कि consideration money में होना चाहिए, consideration must be there, consideration must be there, consideration other form में भी होगा, तो भी GST आएगा, okay, so फिर सर्थ हमने money की definition क्यों देखी, money की definition हमने इसले देखी कि goods के consideration के लिए नहीं देखी money की definition, money की definition हमने देखी कि goods और service में money के transaction नहीं आता है, हा पर आपने जो goods दिया, उसमें आपको money भी मिल सकता है, आपने जो service दिया, goods दिया, उसके other consideration में भी मिल सकता है, what do you mean by consideration हम देखेंगे, okay, तो barter action transaction, okay, हम यहाँ पर, यह GST के scope में आते है, license आपने, okay, permission granted to competent authority in a business, occupations, goods के license, immovable property के license, lease transactions, rental transaction, disposal, okay, disposal भी यहाँ पर, okay, यह जो है supply मना जाएगा, जैसे waste का disposal, waste is a goods, asset का disposal, asset is also goods, any goods, any kind of movable property, फिर आपने asset बेचा उस पर भी GST, waste बेचा उस पर भी GST, buy product बेचा उस पर भी GST, किसी भी type के transactions, okay, जहाँ disposal भी होगे, okay, वो भी GST के scope में आते है, क्योंकि goods में, जो नहीं कि आपका finished goods ही आता है, गुश में asset भी आते है, आपने asset बेची, जो movable थी, आपने waste बेचा जो movable थी, आपने buy product बेचा जो movable थी, इस टाइप के transaction, अगर आप करते हो तो उसके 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 उपर GST आता है, तो यह हमने, okay, जो पहला पार था, क्या पहला पार था, कि sale, transfer, okay, यह जस एक्जामपल है, और ख्याल र other than goods के होगे, उसके उपर GST आएगा, okay, no doubt, आगे हम इस पर भी बात करेंगे, made or agree to be made for consideration in the course of business, चलिए, एक break लेते हैं, आगे का discussion, break के बात, ठीक है, चला, ऐाएगा, कि हुआगा तो एILदो, आगे, यह जखया है, आगे के जाएगा, पार बात, आगे हमरे, आगेütे की तो अपर के दो तो चाताःगांगे, चला, कर दोरा है או से एक तो चला, कर बात, अएखाघखाएगागा ज favor M Interesting, आएखाइगा, सिस वी यहाच्आूभी झाल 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 आगे बढ़ने के पहले आपके कुछ गुश्चन्स हो सकते हैं मैं एक बार उसको दिमाग में आ सकते हैं यह क्वेश्चन्स पेचली फ्यूचर और फ्रवड कॉंट्रेक्ट से रिलेटेव पहली बात तो मैं आपको यह कहे दू कि फ्यूचर और फ्रवर्ड कॉंट्रेक्ट कमोडिटी के होंगे और अगर आपने पहले स्कुएर आफ कर दिये तो उसके उपर जिस्टी नहीं आता है क्योंकि वह डिरिवेट्व कॉंट्रेक्ट माना गाता है अगर आपने स्कुएर आ आपके रैट्स क्रियेट होगे कमोडिटी है ठीक है वह फीजिकली नहीं मौँर हो रहा है पर आप कभी भी वह राइट्स पर फीजिकली मौ करवा सकते हो कमोडिटी इसलिए वह सिचुएशन में उसपली अप गूट्स में आपक्लाशीफ होते है रिस लिए उसक का एक में है in the form of interest data score for delay payment of consideration तो क्या वो penalty भी GST के scope में आती है यस जब मैं valuation chapter पढ़ होगा value of supply तो penalty late fee interest for delay payment of consideration ये value का part माने जाता है उसके उपर GST आता है detail discussion बाद में करेंगे यहां discussion को रोग देना third sir वो holding subsidiary वाला एक बार revise कर दो simple एक line में कहूं तो holding company ने subsidiary company में जो share hold किएगे share hold किए वो contract of security माना जाएगा और वो share holding पे कोई भी GST नहीं आएगा ओके अब इसके अलावा आपके कोई भी doubts होगे ये तो सिर्फ मैं definition पढ़ा रहा हूँ आगे धिरे-धिरे discussion में clear हो जाएगे ठीक है जब value of supply पढ़ेंगे जब exemption पढ़ेंगे तो उसमें आपके clear हो जाएगे चलिए अब आते हैं एक concept है और वो है made supply होता है अगर supply होता है तो GST तो आएगा ना भाई क्योंकि section 71a में अगर supply होता है तो आपके उपर GST आ जाएगा अब सवाल है कि sir supplies made made का meaning क्या लेना made का meaning लेना कि goods are already delivered ये service provided और payment बाद में आया ये क्या हो गया goods already delivered पर payment बाद में आया तो generally जब आप goods का supply कर देते हो service render कर देते हो और पैसा बाद में आता है तो उस context को made कहा जाता है कि supply is made और second होता है agreed to be made बेटा agreed to be made मतलब there is an agreement for supply या advance मैं थोड़ा discussion करना चाहोगा advance पे तो बन्नो रहा है भाई just a minute just a minute agreed to be made or specially advance अब देखो बहुसी बार supplier of the goods को आप ओके यह कोई यहाँ पे trader है manufacturer है या trader है manufacturer है या trader है ठीक है यह goods का supply कर रहा है और वो customer को कर रहा है आप goods का supply जब यह customer को करता है तो यह situation में customer से बहुसी बार advance मिलता है advance मिलता है तो दोनों event में difference क्या हो जाता है समझ लो advance मिला यहाँ पे 10-4XX को advance मिला और 50,000 का advance मिला हुआ है और actual goods का supply हुआ मतलब goods की delivery हुई और truck में goods लोड हो गया और actual goods का supply हुआ यहाँ पे okay 28XX को तो सवाल ही आ जाता है कि GST कब पे होगा GST कब पे होगा क्योंकि advance भी मिला advance मिला मतलब agree हुआ agreed हुआ अपका और actual supply बाद में हुआ तो GST कब पे होगा supply कब माना जाएगा तो अगर आप section 7-1-8 carefully पढ़ते हो तो आपको जब advance मिला यह event भी supply में कवर हो जाता है यहने advance मिलते है to the extent of that advance वो supply माना जाता है और वो supply माना जाता है तो उसके उपर GST आ जाएगा in short okay हमारी government यह message देना चाहती है कि agreed to be made में अगर आपको advance मिल जाता है तो उस advance पे भी और कि उसी वक्त हैने April में ही GST लगा दिया जाएगा April में ही GST लगा जाएगा फिर वो supply of goods हो या supply of services हो लेकिन और कि एक July 2017 को ध्यान सुनना एक July 2017 को यहाँ पे 2017 को GST law फिचर में आया और 2017 में और कि जो manufacturer है जो manufacturer है या trader है जो ट्रेडर है जो goods के supply करते हैं और जो service provider है जो service provider है जो services के supply करते हैं इनको message दे दिया गया दोनों को message दे दिया गया है पर GST लगा दो और बाकी बचेवे amounts पे जब आप supply करोगे तब लगाओ तो अब ऐसे situation में जो manufacturing sector था और यह trading sector था यह oppose में चले गया यह क्यों oppose में चले गया क्योंकि इन्होंने जब से independence मिला और तो साट सतर साल की आदत कि कभी advance पे tax नहीं दिया जब actual invoice बने तभी tax दिया तो यह साट सतर साल की आदत थी service sector में पहले से advance पे tax था यह जब service tax आया 1994 में तब से ही अगर service provider को advance मिलता है तो इसके पर tax लगेगा यह पहले से ही था और बाकी बचा हुआ tax जो है जब आप actual supply करोगे तब लगेगा बाकी detail discussion time आप supply में हो गई और आपके question देखके मैं surprise हूँ इंटर लेवल पर आपको पढ़ाया की नहीं पढ़ाया आपके faculty ने इस सब इंटर लेवल के concept है यहाँ पर तभी no doubt आप पूछो definitely मैं जितना मेरे से बन सके मैं आपके question के answer दूगा ठीक है तो ऐसे situation में जहां तक देखा जाए 2017 में July, August, September जहां तक देखा जाए तो यह जो है बहुत आपोस हुआ manufacturing और trading सेक्टर पे कि advance पे GST मत लाओ क्योंकि बहुत सी बार customer जब advance देता है तो वो advance पे GST अलक्सर नहीं देता है वो लमसम amount देता है और advance हमारे working capital को help करता है इसले हमारी GST के liability उस event पे लाओ जब हम actual supply करेंगे उस event पे please GST liability लाओ और के invoice पे लाओ rather than advance government नहीं मानी मोदी जी नहीं माने और तब finance minister अरुन जेटली थे वो तो बिल्कुल नहीं माने वो कहे गई नहीं advance में पैसा आपको मिला आपको मिला तो हमको भी tax चाहिए तो ऐसे case में ऑगे जब gujarat के election आगे आने वाले थे तो gujarat के election आने वाले थे और सारे business community ने उनको help कर दिया okay कि भई यह हटाओ यह provision जो advance वाला है okay जो specially supply of good sector में advance पे GST की liability lie because of the word agreed to be made तो advance पे GST आ जाता है इसलिए उसको हटाओ तो atlas क्या हुआ okay atlas यह हुआ कि यहाँ पर लगबक November December की बात है 2017 की मुझे याद है तो November December में ऐसा हुआ कि यहाँ पर advance पे धान से सुनिएगा यहाँ पर advance पे जो है okay GST को specially जो good sector है उसको कैसे benefit देना फिलाल मानना पड़ेगा नहीं तो election आगया भई हार जाएंगे और business community का अच्छा hold है okay तो वह situation में जहां तक देखा जाए तो मैं आपको यह बता दू सुनिए द्यान से वह situation में आपको यह बता दू कि यहाँ पर गॉर्मेंट ने फिर एक notification लाया मतलब section में रहने दिया agreed to be agreed to be made एक notification लाया और यह notification आपको याद करना पड़ेगा notification number 67 by 2017 और यह notification में यह कहा गया जिसको बहुत detail में line by line पढ़ेंगे in the chapter of time of supply मैं पहले कहे देता हो और जो मैं कहे देता हो कि बाद में detail में पढ़ेंगे और पढ़ेंगे जरूर इसलिए don't stuck with that ने तो कुछ student के आदत हो कि नहीं न सर बाद में detail में पढ़ाना अभी पढ़ा इसको पढ़ाने वाला हो बहुत अच्छे से पढ़ाने वाला हो अभी बस आप इतना ध्यान दो कि notification 66 by 2017 लाए गया और उसमें कहा गया कि जो supplier of goods होगे और goods का supplier करते होगे तो वो case में अभी फिलाल notification यह कहता है वो case में अभी फिलाल उसका TOS advance पे नहीं आएगा उसका TOS invoice प दिया गया है कि जो supplier of goods को है वो advance पे GST नहीं देंगे जब वो invoice issue करेंगे तब GST देंगे लेकिन यह benefit सिर्फ supply of goods को दिया गया sorry notification 66 okay 66 by 2017 मेरे से गलती होगी तो 66 by 2017 लाया गया और वो 66 by 2017 जो है यहाँ पे यह notification में कहा गया कि जो supply of goods करेंगे supply of goods के transaction पे advance पे GST नहीं आएगा TOS नहीं आएगा वो सिप invoice basis पे आएगा लेकिन जो service provider है service provider को यह notification लागू नहीं है मतलब यह advance पे GST देंगे okay okay यह advance पे GST देंगे okay यह समझा क्या तो यहाँ पे यह जो है advance पे जहां तक है मैंने clarity दी detail discussion हम आगे करेंगे अब देखो वो क्या कहते है GST liability on advance amount received even though as per term agreed to be made GST liable on advance received by the supplier underline advance received by supplier GST लगता है of goods or service but following are the amendments made by government by notification in official gazette notification number 66 by 2017 very important notification number आपको याद रखना पड़ेगा okay यह 66 by 2017 क्या कहते है यह अभी भी चल रहा है मतलब यह issue किया था 2017 में और आज भी लागू है okay अभी तक withdraw नहीं हुआ यह इसमें period notify नहीं किया था उन्होंने कि आता है और supply of service होगा तो GST payable on advance और invoice whichever is early है अगर service होगा तो yes advance पे GST आएगा कैसे आएगा calculation कैसे होगा क्या होगा detailed discussion in chapter time of supply तो सर यह discussion से हम क्या सीखें क्या आप दो मिट में review कर देते हो यह discussion से आप यह सीखें कि supply made or agreed to be made agreed to be made में advance पे भी GST आता है पर फिलहाल जो notification 2017 को issue किया था वो आज भी लागुए है goods के advance पे फिलहाल GST immediate नहीं आता है उसके invoice पे आता है पर हाँ service sector में अगर advance मिलते है तो GST आता है I hope आपका अगर समझाओगा तो M type कीजिएगा made or agreed to be made चली discussion को आगे बढ़ाते है उसके बाद में meaning of consideration important very very important यह आपको ओके अच्छे से पढ़के जाना है अब consideration का मतलब क्या वो क्या कहते है तिसरा तिसरा की देखो भाई एक supplier है एक recipient है इसके ओपर GST लगा या ना लगा यह discussion चलोगे जिस्टी लगाने के लिए supply होना जूरूरी है ओके section 7 के हिसाब से ओके GST लगाने के लिए supply होना जूरूरी है और supply goods का हो या service का हो यह for consideration होना जूरूरी है 7-1-A में इसमें consideration होना जूरूरी है ओके अगर आपके activity में consideration होगा तो GST आएगा इसका मतलब जोर से बोलो इसका मतलब जोर से बोलो free activity पे GST नहीं आता है एक दम पूरे जोर से पूरे energy के साथ free activity पे GST नहीं आता है पहले बोलो जोर से फिर इसके exception आएगे इसके exception आएगे पहले जोर से बोलो प्री एक्टिविटी में जीस्टी नहीं आता है, अगर मैं यहां, जिससे हमारे क्लास में बैच में कोई अगर किसको financial problem है, मैंने free classes दियो गया, तो उस पर मैं जीस्टी नहीं पे करूगा, जिसने consideration लिया है, उस पर ही जीस्टी पे करूगा, तो आपका supply, आप activity कर रहे हो, ज इसके against में आपको consideration आ रहे है, तो उस पर ही जीस्टी आएगा, जोर से बोला आपने, पहला thought इतना दिमाग में घुसना चाहिए, इतना दिमाग में घुसना चाहिए, सीधा कि free activity पे जीस्टी नहीं आएगा, consideration होगा तो ही जीस्टी आएगा, I hope you understood, ठीक है, किसी ने free, कोई scheme में government ने free आपको घर construct करके दिये, मैंने training service free दिया, किसी ने architect service free दिया, free activity पे जीस्टी नहीं आता है, done, okay, अब देखो, यहाँ पे consideration होना जरूई है, फिर sir, एक सवल आता है, कि sir, हमने supply किया, supply up goods किया, okay, supply up service किया, okay, और यह consideration हमें आ रहा है, तो sir, क्या consideration money में आना नहीं बेटा, okay, money में नहीं, किसी भी form में consideration आया, तो GST आएगा, बस consideration होना चाहिए, sir, consideration की definition क्या है, okay, GST law में, yes, definitely consideration की definition, अब हम देखना है, okay, meaning of consideration, यह बहुत important हो जाता है, क्योंकि consideration होगा, तो ही basically GST आता है, इसको मैं, अगर simple word में लिया जाए, okay, तो यहाँ मैं इसको दो पार्ड में डिवाइड करता हो, payment for supply and monetary value of action, payment of supply and monetary value of action, okay, हमें उसमें को दो clause में लेंगे, A और B, okay, title से ज्यादा content पर जाना, okay, title से reference purpose के लिए होते है, content बहुत important है, consideration includes any payment made, कोई भी payment आपको मेल रहा है, और to be made, whether in money or otherwise, भाई साहब इसको बादल करना, money or otherwise, उन्होंने clear कर दिया, आपने जो goods दिया, आपने जो service दी, उसके against में आपको जो consideration आया, okay, वो consideration money में आया या otherwise आया, otherwise मतलब kind में आया, money में आया या kind में आया, okay, वो supply माना जाएगा, अब जैसा मेरे पास एक case आयता, एक architect ने, यहाँ पर धायन से सुनना, एक architect ने construction कर के दिया builder को, और builder financial crisis में चले गया, architect fees थी, no doubt service provide कर दिया architect ने, लेकिन अब वो architect service के against में consideration money में मिलना था, लेकिन builder financial crisis में चले गया, builder ने कहा सब में money में नहीं, आपको एक flat देता हूँ, okay, तो जो supply हुआ, क्या architecture service, उसके against में money में आया, या किसी भी form में, flat में आ जाया, okay, तो जहां तक flat जो है, वो भी consideration माना जाएगा, sir आपने तो बोला, immovable property पे GST नहीं आता है, भाई साब मैं flat पे GST तो ही लगा रहा हूँ, मैं यहां पे architect service पे GST लगा रहा हूँ, और architect service का consideration किसी में भी आए, फिर वो movable में आए, immoable में आए, kind में में आए, money में आए, किस consideration मिला ना, consideration मिला तो वो case में GST आएगा, in connection with, in response to, or for inducement of supply, okay, आपने जो supply किया goods और service का, उसके connection में आपको consideration आया, उसके response में consideration आया, या, okay, inducement, okay, वो induce करने के लिए consideration आया, sir यह inducement क्या होता है, आगे example लोगा, दो मेंट के लिए लोग जाना, okay, तो inducement वो अगर होगा, तो और उसका आपको consideration money में मिला होगा, या otherwise consideration मिला होगा, तो वो situation में, जहां तक है, yes, वो supply माना जाएगा, एक तो यह है पेमेंट से रिले रहे हो, कि आप मुझे consideration में money दे रहे हो, या otherwise दे रहे हो, कभी-कभी monetary value of action लेनी पड़ती है, कभी-कभी आप money में भी नहीं दे रहे ह और भाई साब, ये action में क्या दे रहे हो, ओके लेता हो, consideration also cover monetary value of any act, any act or forbearance related to, response to or inducement of supply of goods or services, भाई, सर ये क्या होता है, भाई, हमें जो consideration मिला, किसी act में, okay, consideration मिला, act or forbearance मिला, और in related to, response to or for inducement of supply of goods or services, ये क्या है, बता था हो, एक स्टोरी मेरी लेता हो, और ये बड़ी important है, स्टोरी ऐसी है, यहाँ पर, कि 2007 में, और ये स्टोरी हर बैच में मैं पढ़ाता हो, अगर आपने interim मेरे से किया होगा, तो definitely आपने सुरी होगी, okay, हर बैच में पढ़ाता हो, 2007 में में मेरी शाधी होई, अब फाल तो time pass मत करन okay, पहले सुन लो, my wife is interior decorator, और मेरा नाम विशाल है, और मेरे वाइफ का नाम इशा है, तो इशू ये है, वो मुझे विशू कहती है, मैं इशू कहता हो, ठीक है, अब ना, class में time pass मत करना, इशू, इशू, इशू करके, इशू क्या था, आपका बताता हो, चलिए, 2007 की बात है, वो interior decorator थी, शादियों के आई, दो-तीन मेने हुए है, फिर उसने कहा कि, विशाल, मुझे यहाँ पे practice start करना है, पुने में, और मैंने कहा, ठीक है, यहाँ पे हम practice start करेंगे, पर कैसे start करेंगे, क्योंकि बहे भी नया-नया था, पुना में, नए-नये classes चालू कि किये थे, कुछ नये friends बने थे, 2004-05 में मैंने class चालू किये थे, तो अब क्या हुआ कि, यहाँ पे, एक मिनिटा, एक मिनिटा, एक मिनिटा, वाइफ का नाम लेती है, fan van सब बंद हो गए, इसी बंद हो गए, ठीक है, तो हुआ क्या, मैंने कहा, बिल्कुल start करेंगे, तीन दीन बाद, मेरा एक friend था, जो हम साथ में पढ़ते थे, और वो Bombay में job कर रहा था, तो उसका call आए कि, Vishal, मेरी अभी transfer पुने हो रही है, और मैंने पुने में 3 BHK flat करी था, मैंने का, very good, congrats, क्या बात है, बढ़िया है, और उसका, उसने का, interior करवाना है, तो कोई interior decorator आ मैंने का, हाँ, घर की बात है, भाई, professional business पे फीज लगेगी, तो उसने का, बिल्कुल, बिल्कुल, मैं अपना idea, concept भावी के साथ discuss कर लेता हूँ, और भावी को कहें, कि design मुझे provide कर दे, मैंने का, कि yes, design, मैं कहता हूँ, कि design तुमको provide कर देंगे, तीन दीन बाद उसने जो concept expense किया, design provide कि उसको बहुत पसंद है, इसने का, कि विशाल, मुझे भावी से करवाना है, जो भी fees होगी, मैं pay करने के लिए, मैंने मजा किया था, उसने का, नहीं, नहीं, फीज जो भी होगी, और कि वह मैं देंगे को radio, अब उसने एक condition रखे, और condition ये रखे, कि विशाल, य मुझे ऐसी तरह से चीए कि material भी interior decorator का लाए, service भी वो दे, carpenter भी उसका हो, मेरे पास इतना time ही नहीं कि मुझे से बार बार आ सको, मैं सिर्फ key turn करूगा, project should ready to use, material भी तुमारा, service भी तुमारी सब दो, मैंने का, कोई problem नहीं, मैं तुझे बता दूँगा, material selection वगरे सब मेर की wife कर लेगी, और उसमें कोई दिक्कत नहीं जाएगी, उसके बाद में क्या हुआ, उसके बाद में यहाँ पर, मैं अपने wife के पास गया, मैंने का, कि यार, वो काम है, छोड़ना नहीं है, हम start मिल रहा है, but एक important बात है, कि उसको तीन मैने में complete करना है, तो ready है, तीन मैने म complete करने के लिए, हमें कारपेंटर टीम बनानी पड़ेगी, हमें मतलब मैं तो BZU क्लास में, तुझे कारपेंटर टीम बनानी पड़ेगी, उसके बाद में तुझे यहाँ पर सारा कुछ तीन मैने के अंदर करना पड़ेगा, बड़ा project है, उसने वो challenge लिया, कि ठीक है, पर इस challenge में most important बात यह थी, कि दीन रात अगर कारपेंटर वहां work करे तो ही, यह complete हो पाएगा, काम चालो हो गया, 5-6 दिन जो है, दीन रात कारपेंटर वहां काम कर रहे है, लेकिन उस society में, जो इस flat का neighbor था, उसने society में objection डाल दिया, उसने society में objection यह डाल दिया, कि यहाँ पर यह क्या है, यह दीन रात काम कर रहे है, हमें disturb हो रहा है, ओकि हम सो नहीं बात है, तो उसने objection डाल दिया, कि ऐसे दीन रात काम नहीं चलेगा, और उसने timing दे दिया, कि सुबह 9 बज़े चालो होगा, दूफेर को 2 बज़े तक, 2-4 सोने का टाइम रहेगा, 4 से चालो होगा, ओके शाम को 7 बज़े तक, बस इतना ही काम हो पाएगा, वो आई घर पे परिशान थी, मैं क्लास से गया, मैंने का क्या हुआ जानू, ओके चलते रहता है, जब नहीं नहीं शादू होती है, तो ऐसे जानू अगर चलते रहते है, अब नहीं होते है, अब तो इधर आ, ऐसे चलते है, अब जहां तक देखा जाए, मैंने होगा, क्या होगा जानू, तो उसने का विशाल, विश्व ये ये प्रॉब्लम है, ओके वो नेवर ने अब्जेक्शन ले लिया है, मैंने का ठीक है, दर में हो ना, मैं चलते हो तरे साथ, ओके हम दोनों जो है, यहाँ, वहाँ पॉसिए अब्जिटी बता ही, उसने बुलाया, घर में बैठाया, हमने का, सर आपको दिक्कت क्या ब्रॉब्लम क्या, आपने अपने सुसैटी में आपजिक्शन क्यों लिया है, उसने का ब्रॉब्लम है, यहां पर नीझ निद नहीं हो पाती है हमारी, तो मैंने का सर कुछ पर देदी है कि sir यूख आपके hall का भी interior नहीं हुआ है उन्हें ने का हाँ interior नहीं हुआ हॉल का तो मैंने का एक काम करते है कि आपके hall का interior हम करवा लेते हैं अच्छा लगेगा आपका भी hall उसके मन में एक लड्डू फूटा उसने आप कैसे करवाओगे मैं इसके लिए अभी खर्चा करने को ready नहीं हूँ मैंने का पैसा आप से किसने मांगा है ओके आप से material लाके देना व वो थोड़ा relax हुआ उसने पूचा मुझे क्या करना पड़ेगा देखो काम में काम हो जाएगा आप कभी हो जाएगा क्यूंकि आज आप परिशान करो के कल आप काम कर रोगे हम परिशान करेंगे तो काम में काम कर लेते हैं तो उसने कहा ठीक है मैंने उसने का मुझे क्या क करना पड़ेगा, हम आपको interior और carpenter service free देंगे, interior और carpenter service free देंगे, आपको क्या करना पड़ेगा, जो society में आपने objection उठाया है, forbearance कर दो उसको, छोड़ दो उसको, आपको एक act करना पड़ेगा, और वो action होगी, मुझे पैसा money में नहीं चाहिए, कसम खाता हूं, मुझे money नह चाहिए, तो फिर क्या चाहिए, आपको आपने जो objection उठाया है, उसको forbearance कर लो, बस, इतना ही चाहिए आपसे, और क्या, और कुछ नहीं चाहिए आपसे, ओके, उन मान गया है, कि ठीक है, मैं objection उठाया लेता हूं, उसको हमारे तरफ से, अब हम friend की बात नहीं कर रहे है, neighbor की बात कर रहे, उस neighbor को हमारे तरफ से, यह service free गई, कौन से service free गई, architecture and carpentry service, दिखने में तो free है बेटा, सुनो, दिखने में तो free है, लेकिन क्या real sense में वो free है, कि कुछ मिला है, कुछ मिला है, और वो है forbearance, उसने objection withdraw कर लिया, forbearance, यहाँ law बहुत important हो जाता है, और यहाँ यह कहता है, कि अगर, ओके, यहाँ पे किसी भी contract में, money नहीं होगा, या kind नहीं होगे, और कुछ ऐसे act होगे, या forbearance होगे, जो आपको मिले है, against your supply of goods, against your supply of services, अगे, against supply of goods, और against supply of services, तो भाई साब, उसकी भी monetary value, उसकी भी monetary value, consideration में मानी जाएगी, और वो भी consideration माना जाएगा, sir, but आपने तो चिला के कहता, free पे GST नहीं आता है, free पे GST नहीं आता है, यह तो free है, यह तो free है, तो, उस पे GST क्यो नहीं आता है, यह तो free है, तो GST क्यो नहीं आता है, यह तो free है, उस पे GST क्यो ला रहे है, बाई साब यह कहने के लिए free है, बाई साब यह कहने के लिए है कुछ तो है दया कुछ तो कड़ बढ़ है दया अरे समझा की नहीं समझा तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक है और बीडंस अगर होगा ओके सर कोई प्रैक्टिकल एक्जामपल यह अपने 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 एक्जामप लिया इस्टोरी अइछ लगी मज़ा आ गया ऐंज़े Mozart ली की कोई practical example है ना बिटा मैंने दो cases handle की ऐसी practical example अगर मैं practically देखा जाओ तो यहाँ पर एक builder था builder में okay slum rehabilitation में okay जो वहाँ जोपड़ पत्टी थी जोपड़ पत्टी को उसने building construct करके थी construction service है उसने गार देखो यह मैं आपको construct करके दे रहाओ एक जगा building आप वहाँ रहने चले जाओ okay free दोंगा आपको कोई charges नहीं लगाऊँगा दिखने में free है बेटा पर यह real sense में free नहीं है notice आया दा department का यह real sense में free नहीं है जो उसने construction service दी उसका consideration उसको मिला कि जो जो पड़पटी वाले है slum rehabilitation है उसमें उन्होंने जो है अपने rights छोड़े उनके land के जहाँ पर उनका occupancy था और rights वो consideration है GST का notice आया था भाई okay 55 करोड़ का notice था कि तुमने इस पर GST नहीं दिया builder ने builder को लगा यह free है बाई साब यह free नहीं है consideration उसमें involved था उस पर भी GST आता है okay उस पर भी GST आता है I hope आपको यह construction वाला example समझाओगा तो ऐसे कोई भी contract ले लो concept को समझो बेटा basic soul को पको आत्मा को पकड़ो हम कहीं पे भी इसको okay apply कर सकते है आत्मा यह कि वो free free होना चाहिए उसमें ना money ह होना चाहिए okay one उसमें ना money होना चाहिए second उसमें otherwise में नहीं होना चाहिए और उसमें कोई ऐसी action या act या forbillance नहीं होना चाहिए कि जो आपको फाइदा दिलवा सके जो आपको फाइदा दिलवा सके अगर वो अगर यह चारो चीज़े नहीं है तो फिर वो free माना जाएगा फिर GST नहीं आएगा पर यह चारो में से कोई भी चीज होगी तो फिर GST आ जाएगा I hope आपको जोड़िये कि consideration recipient से आना चाहिए नहीं आपका consideration in connection with recipient से आया या in response to third party से आया sir okay third party से आया का मतलब क्या okay चलो example देता हूँ okay आप example देता हूँ यह example definitely आपको help करेगा जो third party से भी आया हो जैसे आप कोई कार खरीदते हो या आप कोई बाइक खरीदते हो कार और बाइक में आपको एक साल की free service मिलती है पर सच बताओ तो यह नाम के लिए free है रियल सेंस में उस पर GST आता है जैसे आपको three servicing free की मैं डिलर हूँ okay और मैं authorized service center है और मैं आपको free service के coupon दे रहा हूँ है और कि आपको के सर यह तो free service के coupon है इसके ओपर GST नहीं आता है रियल सेंस में इसके ओपर GST आता है क्योंकि आपके लिए वह free है लेकिन उसका जो coupon है वह जाता है company को डिलर को manufacturer को मारूती उद्योग और के आपने मारूती का कार लिया होगा Tata या फिर जो भी Hyundai वगरे तो उनको जाता है वह coupon और उनसे पैसा आता है तो जरूर नहीं कि जिसको service दी जिसको service दी उसको वह से पैसा आना चीए अगर आपके service का पैसा किसी और से आ रहा है तो वह free नहीं माना जाएगा ओके वह free नहीं माना जाएगा I hope ओके यहां पर यह जो है consideration आप से है किसी और से है एक सवाल आपका आ सकता है कि company में जो CSR activity होती है वह CSR activity पर GST आता है कि नहीं वह totally free है क्योंकि उसका consideration किसके आ रहा है नहीं नहीं general consideration charitable consideration यह general हुआ इसको हम यह नहीं बोलेंगे मैं case study आगे लुगा supply for consideration वह circular बड़ा important है उसमें CSR activity पर थोड़ा और clarity आएगी अभी रुख जा रहा okay रुख जाना एक बहुत अच्छा clarification आगे supply for consideration ओके तो वह case में आपको CSR activity का clear हो जाएगा अगर आपके दिमाग में CSR का question आया होगा वापस आते है तो payment आप से आया किसी third person से भी है in response to your supply in connection with your supply तो जहां तक है वो भी consider as a consideration होगा next which is very very important यह बहुत ही important exclusion मतलब कुछ चीजे consideration नहीं मानी जाएगी exclusion from consideration however it does not includes a subsidies provided by central government और state government अगर central government और state government की subsidy आ रहे है पैसा आ रहा है पर government से आ रहा है in the form of subsidy तो वो situation में दैन सुनियेगा वो situation में यहां पे जो है वो consideration नहीं माना जाएगा okay example की तोर पे थोड़ा हम यहां लेते की आपका fertilizer का factory है आपका fertilizer का factory यह अब यह जो आपका fertilizer का factory है आप goods बना रहे हो और आप यह फार्मर को दे रहे हो और इसके लिए जो आप fertilizer farmer को दे रहे हो जिसके लिए central government की यह state government की subsidy है और central government से पर्सेंट आपको पैसा मिल रहा है, फार्मर को आप फ्री दे रहा हो, और सेंट्रल और स्टेट गवर्मेंट को आपको 100% सबसेटी मिल रही है, तो अब सवाल क्या हो जाता है, सवाल यह हो जाता है, कि पैसा तो आपको मिल रहा है, यस पैसा मिल रहा है, पर गवर्मेंट से म यह consideration माना जाएगा नहीं यह consideration नहीं माना जाएगा और यह जो आपने fertilizer supply किये no GST, इसके उपर GST नहीं आएगा क्योंकि government subsidy यह consideration नहीं मानी जाएगी, इसके उपर GST नहीं आएगा, example को थोड़ा change करते हैं, example को ऐसा लेते हैं, ओके यहाँ पर, और example करको यहाँ पर, title देता हूँ, subsidy by government, subsidy by government, ओके आपने fertilizer बनाया और यह fertilizer sale किया, sale किया, जिसको farmer से आपने price ली 70 rupees, ओके 100 MRP उसकी, ओके समझ लोग, price 100 है, farmer से 70 लिया, और government से subsidy आया, और subsidy government से आपको 30 rupees आया, ओके government से subsidy 30 rupees आया, तो मुझे बताओ GST कितने पर आएगा, क्योंकि आपको मिल रहे 100 है, पर 70 farmer से मिल रहे है, और 30 subsidy government से मिल रहे है, तो बताओ आपके उपर फटा बड़ answer दो, ओके GST कितने पर आएगा, तो GST बेटा यहाँ पर, ओके यह जो 30 है, not a consideration, not a consideration, यह consideration नहीं माना जाएगा, तो आपके उपर जो GST आएगा, वो 70 पर आएगा, So, GST is payable, GST is payable, only on value, only on value, that is, रुपीज 70, 70 रुपीज पर ही आपको GST पर पर आपको पर आपको बहुत क्लियरली, और यहाँ यह चीज समझ में आई होगी, कि जो subsidy government से आती है, वो subsidy, कि consideration का पार्ट नहीं मानी जाएगी, consideration का पार्ट नहीं मानी जाएगी, I hope, okay, सम्झा होगा, second, second, a deposit provided concerning a supply of goods or service, underline deposit, concerning supply of goods or service, is not a considered as payment, for the supply, unless, unless को underline करना, supplier utilize deposit as a consideration for specified supply, okay, अब देखो, यह deposit का एक example लेता हूँ, मैने अपना घर रेंपे दिया, okay, यहाँ मेरा commercial place, office है, रेंपे दिया, रेंपे देना यह service है, और रेंपे देना service है, पर agreement ऐसा हुआ, कि आपको पाँच मैने का deposit देना है, मेरा commercial office का रेंट है एक लाख, तो आपने मुझे, okay, रेंप का deposit दिया, और वो deposit दिया, यहाँ पे पाँच लाख रुपे, okay, और आपने रेंप दिया, advance में बन बन का, okay, क्योंकि रेंट advance में ले लिया, मैंने, one lakh one month का rent हुआ, तो पहला deposit हुआ, और यह one, one lakh rent हुआ, अब no doubt मैंने आपको billing दे दिया, billing में लिख दिया कि पाँच लाख का deposit है, और रेंट एक लाख है, अब जो total 6 लाख है, और मुझे GST लगाना है, अब बताओ, GST 18% से मुझे लगाना है, GST कितने पर लगाओ, और कि GST कितने पर लगाओ, total 6X पर लगाओ, या फिर मैं only one lakh पर लगाओ, बताओ, तो GST जो आएगा, only rupees one lakh पर आएगा, क्योंकि deposit यह refundable है, या non refundable भी होगा, अभी फिलाल तो यह understanding है, अभी फिलाल तो यह understanding है, कि deposit के नाम से अगर आपने पैसा लिया, क्योंना non refundable हो, उस पर GST नहीं आता है, वो consideration नहीं माना जाएगा, मन को मना लो, यह tax planning कर सकते हो, यह लगा क्योंना है, इस act का, तो deposit refundable हो, या non refundable हो, मना लो, वो जो है deposit पे GST नहीं आ रहा है, लोग इसका फाइदा ले रहे है, लोग इसका फाइदा, क्योंकि लोग कह रहे, यह कह लिखा है non refundable deposit, amendment की दरुवत है यहां पे, पर whatever it में भी, लोग इसका फाइदा ले रहे है, तो ऐसे situation में deposit जो है, वो तो transaction in money है, और कि वो supply का पैसा थोड़ी है, वो तो security है, तो security है deposit लिया जा रहा है, वो not considered as a payment for supply, वो यहां पे consideration नहीं माना जाएगा, unless such deposit adjusted as a consideration, ख्याल रहे, deposit non refundable हो, तो GST नहीं लगता है, पर अब ऐसा मत करना है, कि यह planning बड़ी easily हो सकती है, reasonable basis पे आप deposit लेना, पूरा rain deposit में adjust कर लोगे, तो GST आएगा, ऐसा नहीं है, lifting of corporate will होता है, go beyond the scene होता है, औके और आप अगर, deposit के नाम सी सब rain, हर मेने में deposit लिया, deposit लिया, भाई साब लोगों को, ऐसे ऐसे, फाल तु मत समझो, officer दुख खीच के देंगा, यह क्या हर मन्त का deposit, एक reasonable ठीक है, तुन्हे पहले लिया, non-refundable लिया होगा, पर हर चीज एड़िस नहीं हो सकती है, पर मैं आपको कह रहा हूँ, कि अगर आप reasonable basis पे, genuine transaction में deposit ले रहे हो, और वो genuine लग रहा है, और non-refundable genuine लग रहा है, तो आपको benefit मिल सकता है, यह मैं बहुत clearly बोल रहा हूँ, तुमारे boss कुछ भी बोले, कोई भी दुनिया का दूसरा आप में कुछ बोले है, यहाँ पर advanced ruling है, बहुत सारा discussion है, और अभी यह lacuna है, माल लो अब इसके आगे में discussion नहीं करूगा, reasonable basis पे, नहीं तो हर चीज़ अज़िस करते बैटोगे, तो officer दो कीच के मारेगा ही आपको, ओके, done, now, दूसरी बात आपको यह बता दूसरी, 1 lakh पे GST आएगा जो rent का है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है, अब मुझे यह बताओ, कि आपने तीन मेने का rent नहीं दिया, तो मैं क्या करूगा, अगर आपने तीन मेने का rent नहीं दिया, तो वो case में, मैं अपना rent, तीन मेने का, किससे adjust कर लोगा, deposit से, तो अब law क्या कहता है, अगर future में, जो आपके service का consideration है, जितना adjust किया, वो supply माना जाएगा, मतलब वो deposit का 3 लाख रुपे इदर adjust हो गया, तो यह 3 लाख supply माना जाएगा, I hope आपको यह point समझा होगा, yes or no, प्लिस बताओ, आपको यह point समझा है नहीं समझा, जब deposit से adjust होगा, तो वो supply माना जाएगा, जब आपका deposit से rent काटा जाएगा, तो वो तो supply का पैसा है, यह समझा की नहीं समझा, प्लिस बताओ, चलो, ठीक है, अब इसका एक शार्ट देख लेता है, एक मिनए, चलो, यह चार्ट ड्रॉ कर लो, चलो, यह चार्ट ड्रॉ कर लो, consideration, ड्रॉ करो, ड्रॉ करो, और ड्रॉ करते वक्ट पूरा आपका ध्यान होना चीए, ड्रॉ करो, और ड्रॉ करते वक्ट पूरा ध्यान होना चीए, और होने के बाद डन लिको करते हैं जन झाल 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 तो बता झाल चलो इसका स्क्रीन शॉट लेलो एचार ड्रॉ करना है स्क्रीन शॉट लेलो जो ओडी पीटी में देख रहे है पॉस करके स्क्रीन शॉट लेलो चले भाई तो कंसिडरेशन रहने क्या अब आपके दिमाग में सामने क्या होना चीए कंसिडरेशन क्लॉस ए क्लॉस बी आपको पैसा मनी या अधर्वाइस या एक्ट या फॉर्बिरंस इसकी मोनेटरी वैल्यू तो चार चीज रहती है तो consideration है अगर चारों अपसेंट है तो फिर फ्री सप्ला है भगवान भी आ जाये तो जीएस्टी नहीं लग सकता है तो officer जब भी कोई फ्री अक्तिविटी है होती है तो चार चीज चीज चेक करता है कि आपने जो goods free दिया, या आपने service free दिया, whatever you supplied goods or services, okay, in respect of, in response to that goods or services, वो check करेगा money मिला क्या, फिर money के definition में जो भी मिला होगा, कोई भी legal tender, instrument, promissory note, bill of exchange, या कुछ otherwise kind में मिला क्या, या फिर यहाँ पे कोई act, action में मिला क्या, या कोई forbearance मिला क्या, okay, कुछ तो benefit हुआ क्या, क okay, और ये free supply होगा, okay, in response to, in relation to, for inducement of your supply, okay, तो ऐसे case में उस पे GST नहीं आएगा, लेकिन, okay, वो जो payment हो, recipient से आए, या third party से है, ख्याल रहे, subsidy अगर government की होगी only, तो exclude होगा, sir, अगर में subsidy मिल रहे है, private organization की, तो वो add होगी, private organization की add होगी, किस की exclude होगी, government की exclude होगी, और deposit, okay, for payment of supply exclude होगा, फिर, वहाँ लिखना होगी, तो लिख सकते हो, deposit refundable हो, या non-refundable हो, लेकिन, अगर वो adjust हो गया, against the consideration, और आपके, और rent के against में adjust हो गया, या आपके service के against में adjust हो गया, या आपके goods के against में adjust हो गया, payment में, तो जिस दिन adjust होगा, उस दिन, वो supply माना जाएगा, चलि एक word इसमें use किया है, in respect of, in response to supply, ये अब ठीक है, legal jargon से, in short, आपने जो supply किया, उससे related पैसा मिला, या उसके response में third party से मिला, जैसे मैंने मारूती का example दिया, तो आपने जो supply किया, उसके response में किसी और ने मुझे पैसा दिया, किसी और ने दिया तो भी आएगा, inducement क्या होता है, inducement का यहां एक example दिया है, ये example से inducement में समझाना चाहोगा, okay, a restaurant offered free meal to driver of buses carrying passenger as an inducement to bring potential customer to his business premise, since the meal was not given to driver of empty buses, there is a direct link between the act of bringing passenger to food outlet and the provision of the free meal, the consideration here is his free meal provided, okay, consideration जो यहां पे free meal जो इसको provide किया जा रहा है, अब देखो बहुत सी बार, okay, यहां, जैसे consideration here is, for the, यहां forward डालना, for the free meal provided, okay, inducement क्या क्या जाता है, inducement मतलब आपको क्लिए कुछ ऐसा किया जा रहा है कि जिसके आप tempt और रहा है, promote कर रहा है करने के लिए, induce किया जा रहा है, tempt किया जा रहा है आपको, okay, तो अब यह क्या हो बहुत से private bus operator है, तो बहुत से restaurant वाले हैं, इनके साथ contract करते हैं, driver के साथ contract करते हैं, तु मेरे restaurant पर रोक, तु मेरे अगर restaurant पर रोकेगा, तो जो तेरे passengers है, customers है, वो restaurant पर रोकेगा, तो मैं तुझे free खाना दूगा, खाना तेरा free रहेगा, provided that तु बस रोक, अब कहने के induce किया कुछ करने के लिए, इसने induce किया कुछ करने के लिए, तो भाई साथ, अगर induce में कुछ action करके मिल रही है, कि मैं तुझे यहाँ पे food free दूँगा, तो passenger बस रख, बाकी किसी को नहीं देता हूँ, पर तेरी passenger बस होगी तो तू रोक, उससे फाइदा क्या मिलने वाला है यह induce करने से, पाइदा यह मिलने वाला है कि जो भाई, यहाँ पे passenger रुकेंगे, उससे business बढ़ेगा, तो ऐसे case में यह मत समझना कि उसने जो food दिया, वो free है, भाई साथ, वो food, literal sense में free नहीं है, वो induce किया गया, जिसके अगर इसमें कुछ action हो रही है, तो वो supply for consideration माना जाए भाई मैं देख तेर को, okay free training देता हूँ, तू मेरे लिए यह notes में help कर दे, या तू मेरे लिए यह action कर दे, या तू मेरा वहाँ add कर दे, तो यह induce किया जा रहा है, example ले रहा हूँ, भाई, मैं ऐसा करता नहीं हूँ, okay example ले रहा हूँ, तो वो inducement जो है, उसमेंगे, इसमेंग करके मिल रही है, वो भी supply माना जाएगा, ठीक है, तो यह था, regarding to example of inducement, ठीक है, free supply, very very important, free supply of goods or service not subject to GST, unless it is specifically covered in schedule 1, schedule 1 के अगर कुछ free supply होगे, schedule 1 के free supply होगे, तूस पे GST आएगा, otherwise India में किसी भी goods या service के free supply पे GST नाएगा, जैसे एकसे अगा, जैसे एकसे अगा, free TV channels, tourism के लिए website है, tourism information free है, आपको Instagram free है, आपको Telegram free है, आपको WhatsApp free है, भाई साब ये service से आप दुनिया भर की चीज़े कर रहे हो, तभी उस पे GST नहीं, आपको GST नहीं, हाँ, Instagram पे जो ad का पैसा मिल रहा है, जिससे ad का पैसा लिया, उसको GST है, आप तो free access कर रहे हो, free photo डा GST नहीं लगेगा, फिर वो goods का हो, या service का हो, that's all, now, next, a very important discussion, start करना भाई, इसके उपर case study आपको आ सकती है, supply for consideration, okay, very important, हाँ, हाँ, बिल्कुल सही है, हाँ, यहाँ पे, चली, तो मैंने जैसे काप free supply पे GST नहीं आता है, जिससे मैं भी बहुत सारी free revision videos डालता हू, chapter 5, chapter revision, marathon sessions डालता हू, questionnaire discussion, genie book free दे रहा हो, okay, जिसका कोई extra charges नहीं है, तो उस activity पे GST नहीं आएगा, यह supply for consideration समझ लो, section 7, 1,1 कहत है, देखो, थोड़ा, थोड़ा complex discussion है, मानता हू, class का ending, ending part है, लेकिन मैं इतना ही कहुगा, पूरा ध्याम देना, पूरा ध्याम देना, ठीक है, section 7, 1,1 क्या कहता है, section 7, 1,1 कहता है, कि all form, all forms of supply, यहाँ तक है, all forms of supply, supply, हो सकता है goods का हो, हो सकता है services का हो, goods का हो, services का हो, ठीक है, और यह supply for consideration होना चिए, अब यह for का course of business होना चिए, यह supply for consideration होना चिए, और यह in the course of business होना चिए, भाई साब, यह word पे आम में ध्यान लाना चाहोगा, supply for consideration, supply for consideration, मतलब, मतलब यह, कि cause and effect होने चिए, मैं दो word use करने वाला हू, cause and effect, or you can say, contractual reciprocity, contractual reciprocity, okay, या फिर something against something, तीनों का मतलब यह की है, something against something, against something, okay, cause and effect, contractual reciprocity, or something against something, तीनों का मतलब एक ही है, तो नहीं समझा, तीनों का मतलब एक ही है, और क्या है, okay, मतलब यह है, कि, अगर मैंने supply किया, तो उसमें consideration होना चाहिए, या consideration है, तो supply होना चाहिए, cause and effect, okay, यह concept को समझ लो, यह concept को, cause, okay, cause supply, effect, consideration, यह consideration, तो supply, consideration, तो supply, consideration, दोनों contractual reciprocity होनी चाहिए, something against something होना चाहिए, sir, dance अच्छा लगा, लेकिन, meaning बताओ, मतलब यह है, कि, अगर मैं supply कर रहा हूँ, in the course of business, तो consideration होगे, तो ही GST, या मुझे पैसा मिला है, पैसा मुझे मिला है, तो उसके against मैं, supply के obligation भी होने चाहिए, there should be a obligatory situation for supply, तो, तो GST आएगा, sir, थोड़ा इसको और explain करूँ, बिलकुल, अब मैं यह CBIC clarification लेता हूँ, donation received by charitable institution for individual donors without quid pro co, यह तिसरा word है, और एक word इसको कहा जाता है, quid pro co, okay, मतलब क्या, अब थोड़ा समझ लो, एक charitable trust है, ठीक है, मेरी charitable trust है, आप अपना example लेना तो आपको ज़्यादा समझ भाएगा, मेरी charitable trust है, और, मेरी schools है, और school, यहाँ पर बहुत सारी schools है, अयूश जो है, सुनना, एक नाम लेते हैं, अयूश, अयूश जो है, धहन से सुनिएगा, मैं अयूश के पास गया, मैंने का, अयूश, मेरी charitable trust है, आप प्लीज डूनेट कीजिएगा, तो अयूश नहीं का, बिलकुल सर, मैं डूनेट कर देता हूँ, तो आपकी school में, एक room मैं construct करवा होगा, मैं बांद के दूगा एक room, और येस, वो स्कूल, उसके लिए जो भी पैसा लगेगा, मैं donation दूगा, अयूश के लिए, अयूश से 5 लाग का donation आ गया, और कि 5 लाट्स मैंने charitable trust को आ गया, अब as a act of philanthropy, as a act of gratitude, मैंने वो room, जो है, अयूश के नाम की nameplate ले लगई, कि इनके सौजन्य से, और कि ये room बनी है, जिसका नाम अयूश का लगाया, अब सवाल ये है, कि जो मुझे voluntary donation मिला, सुना, पैसा मिला, और जिसको पैसा मिलता है, और कि वो supplier होता है, पैसा मिला 5 लाग रुपए, consideration is there, लेकिन, क्या इसके against में, अयूश को, इसके against में, अयूश को कुछ supply करने की जिम्मेदारी मेरे पे थी, क्या ये contract, consideration for supply था, specially for Ayush, specially for Ayush, कि मेरे पे कुछ obligation था क्या, क्वार्ड प्रो को था क्या, कि मुझे something against something करना पड़ेगा, क्या उसने दे दिया, मैंने बांद के दिया, क्या मैंने ultimally डिया, औरके मैंने hmас दिया, ระ क्या में वे जन्रल अक्टमीटी के लिए, मैंने किया, वह नहीं वह देता तो भी में रुढ रुम बांद, कोई मेरे पे obligation नहीं था, हाँ उसका नाम लिखना, हाँ, नाम लिखना क्या एड़टाइजमेंट था, यह act of philanthropy, act of gratitude था, okay, नाम लिखना मतलब मैंने उसको कोई benefit दिया, ऐसा है क्या, तो CBIC ने यह clarify किया, पहले CBIC का clarification सबढ़ लो, CBIC ने कहा, okay, पढ़ लेते, एक एक लाइन पढ़ लेते, CBIC क्या कहना चाहता है, donation to charitable organization are considered a consideration only, वो सी consideration माना जाएगा, when there is an obligation, quid pro quo for recipient to provide a service in return, जो भी charitable trust को donation मिलेगा, वो consideration माना जाएगा, consideration माना जाएगा, जब उसके against में कुछ मुझे obligatory करना पड़ेगा, उसने 5 लाग रुपे दे दिया donation, मैंने एक रूम बान दी, पर मुझे obligatory कुछ करना नहीं था, उसके against donation दिया, voluntary donation दिया, okay, for recipient to provide a service in return, recipient of donation, institution like religious organization, charitable group, schools, hospital, orphans, old age home, often receive financial help or support in the form of donation or gift, gratitude and expression, recipient institution often acknowledge donors by placing name plates or similar acknowledgement on their premises as a gesture of gratitude or public recognition, organization for philanthropic act, दया भाव के act से, okay, वो यहाँ पर philanthropic act के अब से, यहाँ पर नेम प्लेट लगाएगी, no supply of service, when donor name are display in a manner that, very important, okay, highlight करना, when donor name are display in a manner that, it just expect the gratitude and recognition, without promoting the donor's business, हा, उसमे दोनर's business का प्रमट नहीं किया जा रहा है, it doesn't constitutes a supply of service and there is no GST liability, okay, उसके against में कोई GST liability नहीं आएगी, थोड़ा इस point को समझ लो, मैं यह कहना चाहता हूँ, कि अगर आपने किसी से voluntary donation लिया, आपने किसी से voluntary donation लिया, और वो voluntary donation के against में, आपका supply करने का कोई obligation नहीं है, तो contractual reciprocity नहीं है, quadro poke नहीं है, okay, contractual obligation नहीं है, okay, पैसा आ रहा है, but there is no obligation of supply, there is no obligation to do anything, तो वो just consideration है, उसके against में supply नहीं है, वो GST में नहीं आएगा, अब सामने वाले का name plate मेंने किस intention से लिया, अगर मैं उसको promote करना चाहता हूँ, तो फिर मैंने उसको कुछ दिया, उसको कुछ दिया obligation में, लेकिन अगर मैं प्रमोट नहीं करना चाहता हूँ, okay, वो just act of philanthropy है, तो उसके उपर GST नहीं आएगा, उसके उपर GST नहीं आएगा, example, अभी जैसे, बहुत सी बार क्या होता है, कि festival होते है, दानिया, दानिया में बहुत सी charitable institution program event run करती है, तो वो कहते हैं, मेरे पास आती है, कि आप voluntary donation करो, okay, हम आपका नाम promote करेंगे, V smart academy, okay, LED पे चलाएंगे, ज smart academy है करते हो, तो मैं donation देता हो, अगर इस तरह के quadro pro होगे, जिसमें obligation है कुछ करने का, तो ये donation taxable है, ये give taxable है, क्योंकि इसमें supply for consideration, या consideration for supply, दोनों चीजे cause and effect में है, okay, तो, पर अगर से पैसा मिला, पर कोई obligation नहीं है, कोई obligation नहीं है, तो वहाँ पे, okay, contractual reciprocity missing है, quad pro को न supply नहीं माना जाएगा, इसलिए, यहाँ पे, okay, जैसे, तो just name plate लगाना, मतलब ये supply नहीं है, दूसरा, ये principle सिफ name charitable trust के लिए और ये तो वर्दान है, ये clarification charitable trust का, क्योंकि ये clarification से charitable trust के कौन सी activity पे tax आएगा और कौन सी नहीं आएगा, बहुत clear हो गया, charitable trust अगर donation लेती है, okay, obligation कि करना पड़ेगा, तो GST देना पड़ता है, पर without obligation, voluntary लेती है, तो GST नहीं आता है, क्योंकि उसमें quadro pro नहीं है, उसमें something against नहीं है, उसमें supply for consideration नहीं है, same for inducement, एक सवाल पूछा गया, okay, आपके दिमाग में वो सवाल आ सकता है, कि, sir, आप जो ये genie book देते हो, okay, genie book दे है, आप free lectures देते हो, पर उसमें तो sir, आप add की intention से देते हो, वो intention नहीं, क्या आप पे उपर obligation है, क्या, कि आपको add करना ही है, okay, मैं genie book दूगा, पर आपको 50 student लाना ही है, या मैं यहाँ पे आपको free lecture दूगा, पर आपको 100 student लाना ही है, अगर आप obligation में कौाम कर रहे हो, तो clearly बताओ, okay, तो आप पे कोई जिम्मेदारी नहीं है, okay, आपको देखना है, देखो, मैं ही देखना है, और सच में वो आइडिलाइजमन नहीं है, आपको support एक्जाम तक का, okay, तो ऐसे case में उसमें supply for consideration नहीं है, तो उसके आपर GST नहीं आएगा, यह समझा है या नहीं समझा लगाना पड़ेगा, तो ही GST की liability आएगी, I hope you understood, यह concept समझा है नहीं समझा, तो यह example लेते है, okay, तो हाँ, अगर कोई यह कह दे, हाँ, यह हो सकते है, अगर यह कह दे, कि अगर 1K likes आए, पर वो भी specific नहीं है, अब लाइक कोई भी कर सकता है, 1K like आए तो उसरी वीडियो द तो नहीं है, वो कोई specific वहाँ identify नहीं हो रहा है, कि किसका like की बात कर रहा है, okay, okay, तो word pro quo का मतलब something in return, something against something, something in return, meaning लिखना हो तो something in return, उसको कहते है, word pro quo, मुझे भी pronunciation में तड़ा यह दिक्कर दो जाता है, चलिए, okay, यह था, regarding to example, हमने देगा, भूशन डोनेटेड अ ब्लै uganish sansfo, a charitable yoga institution, the so youganist sansfo n, printed underneath the blackboard, so donated good wishes from Mr. Bhushan, यह supply for consideration नहीं है, then, चलिया, Artwork sent by artist to gallery for exhibition not a supply as no consideration flow from gallery to the artist, okay, यह concept समयuß लो, artist gallery relationship, समझ लो यह artist है, उसने कोई art design बनाई, कोई statue बनाए, और art gallery में भेजा, art gallery में भेजा, यह arrow करता ना, art gallery में, उसकी design वहाँ है, भाई साथ, यह पूरा picture हमने बनाए, not copied from anywhere, मैं ऐसे पूरी story बनाए था, कि मुझे क्या चाहिए, और फिर देखो, जो picture यहाँ बनाया, ऐसा copies मिलना मुश्किल है, कि character हमने बनाया, जो बनाया है, वही आपको art gallery में दिख रहा है, वही statue आपको यहाँ दिख रहा है, तो यह exhibition है, exhibition में दिखाया जा रहा है, तो law क्या कहता है, कि जब आप यह goods को remove करोगे, okay goods को remove करोगे for exhibition, और कौन artist, तो यह without consideration है, यह लिखो वहाँ पर without consideration है, और अगर यह without consideration है, तो इसके उपर remove पर GST नहीं है, no GST on removal, क्योंकि consideration ही नहीं है, क्योंकि वह तो वहाँ आपने भेजा, exhibition में, हाँ, अगर यहाँ sale हुआ, if sold, यहाँ लिखो, if sold, in exhibition, if sold in exhibition, then, GST is favor, then GST is favor, वो case में आपको GST आजाएगा, okay, वो तब आएगा जब sale होगा, पर अगर हमें exhibition के लिए लेके जा रहे है, तो वो case में supply नहीं आएगा, so artists provide their artwork to gallery or exhibition, but no consideration is exchanged between gallery and artist, during this stage, the initial act of sending the art of gallery for exhibition does not constitute a supply, very important, जब आप भेज रहे हो, तब supply नहीं है, actual supply कब होगा, actual supply occurs when buyer chooses a specific artwork from gallery's exhibition, at the time of this selection and sale, GST become applicable and must be paid, okay, जब actual वहाँ पे sale होगा, तब आपको GST देना पड़ेगा, okay, यह सम्झाएगा, art gallery का सम्झाएगा, तो gallery का G टाइप करे, मन में टाइप करे, चलो, कुछ छोड़ी-छोडी cases ले लेता हो, जो CBIC ने time-to-time press release या CBIC ने clarify किया, equipment and instruments sent to manufacturer factory for repairs and calibration within India on returnable basis, it is not a supply as removal of goods without consideration, underline, it is sufficient to issue a challenge for moment of goods without supply, समझलो मैंने camera खरीदा, business के लिए खरीदा, Vsmart Academy में camera आगिया, और वो camera आने के बाग, पता चला उसमें कोई technical problem है, उसमें technical problem होके जब पता चले, तो मैंने वो camera रिमूओ किया, Vsmart के office से, for repair, तो मैं अगर कोई equipment, instrument, रिमूओ कर रहा हूँ for repair, क्योंकि मैं warranty period में हूँ, और रिमूओ कर रहा हूँ on returnable basis, कि मैं repair करके वापस करो, तो अगर कोई भी factory, machine रिमूओ कर रही है, के लिए आपको goods दिया, वापस आएगा, तो that is remove of goods, supply of goods, without consideration, क्योंकि वो repair के लिए गा रहा है, वापस आएगा, तो उसके वापर GST नहीं आएगा, दूसरा, spare parts freely supplied to replace during warranty period, जैसे during warranty, manufacturer free spares देता है, parts spare देता है, जैसे आपने, अगर कोई bike खरी दी, तो during warranty period, piston खराब हो गया, तो company piston भेचती है, during warranty period, कोई part खराब हो गया, तो company free भेचती है, तो company जो भी free supply करती है, warranty period में, उसके वोपर GST नहीं आता है, क्योंकि वो without consideration है, okay, सारे situation important है, problem में पुछे जाते हैं, यह table important है, कि during warranty period, अगर कोई company ने components free दिया कस्टमर को, तो उसके पर GST नहीं आएगा, free food supplied in Annashatras, run by religious institution, जैसे Shirdi Sai Baba Trust, food free दिया जा रहा है, उस पर GST नहीं आता है, not chargeable to GST, sale of prasadam by religious place, हाँ, यह important है, religious place पे जो prasadam दिया जाते हैं, जैसे बालाजी के लड्डू, नहीं माना जाता है, business नहीं माना जाता है, यह next definition business में देखेंगे, और उस पर भी GST नहीं आता है, क्योंकि religious trust जो लड्डू दे रही है, प्रasadam दे रही है, for some amount, it is even though consideration is there, but not in the course of business, free distribution of goods by charitable institution, again consideration नहीं है, उसके पर GST नहीं आएगा, तो इस तरह से consideration, इस definition को हमने, तोड़ तोड़ के फार दिया, और हर angle से discuss कर लिया, कि consideration क्या होता है, और supply for consideration का क्या importance है, यह discussion हमने यहाँ पर complete किया, चलिए दोस्तर, तो आज का session यहीं रुखता है, घर पे जरूर पढ़ना, तो आपकी understanding level super super हो जाएगी, और confidence भी super boost हो जाएगा, तो चलिए, यहाँ आज रुखता है, आगे का discussion, हम next session में continue करेंगे, then all the best, good day, good night, and आज का दिन आपका, सबसे अच्छा दिन रहे, thank you so much.